ये जो आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, ये राउंड जो मैंने यहाँ पे कर दिया है, इसे बोलते हैं हम भुज। क्या बोलते हैं इसको? भुज। अंग्रेजी में इसे बोलते हैं एब्सिसा। क्या बोलेंगे अंग्रेजी में इसको? एब्सिसा। और जो ऊर्ध्वाधर है इसे बोलते हैं हम वाई अक्ष, इसको बोलते हैं, बोलेंगे अंग्रेजी में कोऑर्डिनेट, और हिंदी में बोलते हैं इसको कोटि। यानी एक्स अक्ष क्या हुआ? भुज, और वाई अक्ष क्या हुआ? कोटि। और भुज और कोटि से मिलके बनता है निर्देशांक, यानी पहले आता है भुज और फिर आता है कोटि। यानी हम कहेंगे निर्देशांक क्या होंगे? भुज कोमा कोटि। अब देखिए एक्स अक्ष की ये धन दिशा है, ये प्लस चिन्ह है, ये एक्स अक्ष की धन दिशा यहाँ भी प्लस चिन्ह है, तो इसलिए प्रथम चतुर्थांश में प्लस प्लस होता है, इसे बोलते हैं हम फर्स्ट क्वाड्रेंट। इसी प्रकार से ये वाला जो होता है ये कहलाता है सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में हम ऑलवेज देखिए पहले भुज का चिन्ह लिखते हैं, भुज का चिन्ह कैसा है? माइनस, फिर लिखते हैं कोटि का चिन्ह, ये कैसा है? प्लस। तो सेकंड क्वाड्रेंट में चिन्ह कैसा हुआ? माइनस प्लस। इसी तरह से जो थर्ड क्वाड्रेंट है, यहाँ पर देखिए भुज कैसा है? माइनस, और कोटि कैसी है? माइनस। तो इसलिए थर्ड क्वाड्रेंट का जो चिन्ह हो गया वो माइनस माइनस हो गया। और फोर्थ क्वाड्रेंट में देखिए क्या भुज कैसा है? प्लस में है, कोटि कैसी है? माइनस में, इसलिए इसका जो क्वाड्रेंट हो गया प्लस माइनस हो गया। तो ये तो होते हैं क्वाड्रेंट, ठीक। तो यहाँ पर ये चीज़ तो आपने नाइन्थ में ही पढ़ी थी, लेकिन अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे दो बिंदुओं के बीच की दूरी। जैसा कि आप नीचे देख रहे हैं, हमने दो सूत्र यहाँ पे लिखे हैं, दो बिंदुओं के बीच की दूरी। तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। इसको हम लैंग्वेज के रूप में इस तरह याद कर सकते हैं, भुजों के अंतर का स्क्वायर, कोटियों के अंतर का स्क्वायर, ठीक है। ये दो फॉर्मूले हैं। अब देखिए इसको मैं थोड़ा सा चित्र आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको मैं थोड़ा सा प्रूफ करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि दो बिंदु ए और बी है, ठीक। तो यहाँ से हमें, हमने क्या करा, यहाँ से इस पे लंब इस पे यहाँ पे डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे ये इस पे लंब डालेंगे, ये वाला। तो हमने क्या करा है यहाँ पे, ये इस पे लंब डाल दिया। इसी तरह से मैं दोबारा ले लेता हूँ। तो यहाँ से देखिए हमने यहाँ पे ये लंब डाल दिया। इसी तरह से दूसरा बिंदु बी है, इससे भी हम जो है एक्स अक्ष पे यहाँ पे लंब डालेंगे। तो इसको मैं थोड़ा सा सीधा कर लेता हूँ, पॉइंट से मिला देता हूँ। अब देखिए ये जो है इसका पॉइंट है A x one y one, इसका मतलब भुज एक्स वन है और कोटि क्या है इसकी वाई वन है। तो भुज एक्स वन का मतलब ये है कि ये तो होगा एक्स वन और ये होगा इसका वाई वन। तो इसका कोऑर्डिनेट कितना आ जाएगा, x one comma y one, यानी पहले भुज चलते हैं फिर कोटि चलते हैं। इसी प्रकार से देखिए दूसरा जो पॉइंट है वो एक्स टू वाई टू है, इसका मतलब इसका जो भुज है वो ये है, भुज कितना है इसका एक्स टू, यहाँ से यहाँ तक, और ये जो कहलाएगा यहाँ से यहाँ तक का ये कहलाएगी इसकी कोटि।
ठीक है, तो भुज का मतलब एब्सिसा और कोटि का मतलब ऑर्डिनेट। अब हमें जो है ए और बी की डिस्टेंस निकालनी है, तो हम एक काम करते हैं, देखिए मैंने यहाँ से इस पर यहाँ पे परपेंडिकुलर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, इस पर परपेंडिकुलर देखिए यहाँ से ये मैंने परपेंडिकुलर यहाँ पे डाल दिया। ठीक है, अब जो है हमें ए बी डिस्टेंस निकालनी है, तो हम इसमें जो है आ, क्या नाम है पाइथागोरस थ्योरम का प्रयोग कर सकते हैं। ए बी, इसे मैं पॉइंट मान लिया मैंने सी। अब देखिए यहाँ से ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी जो है वो एक्स वन है, ये एक्स टू है, तो ये दूरी कितनी हो गई, ये हो गई x two minus x one, कितनी हो गई x two minus x one. ये x two minus x one है तो इसके ऊपर की ये भी x two minus x one हो गई, क्योंकि ये एक आयत बन गया और आयत के आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। अब देखिए टोटल बाई टू है इधर, ये नाम दे देता हूँ मैं इसे ए बी सी डाल दिया और इसको डाल देता हूँ डी और इसे नाम दे देता हूँ ई। तो देखिए चित्र में आपको दिख रहा है कि बी जो बाई टू है और ये वाला ए डी जो है वो बाई वन है, ये बाई वन है तो यहाँ से यहाँ तक की ये वाली ये भी बाई वन हो गई। जब ये बाई वन हो गई तो टोटल ऊपर वाली कितनी बची, ये वाली ये हो गई, मैं इसको थोड़ा साइड से लिख देता हूँ, ये हो जाएगी कितनी हो जाएगी y two minus y one, y two minus y one कितनी हो जाएगी वाई टू माइनस वाई वन। अब देखिए हम पाइथागोरस प्रमेय लगा के इसे हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप देखिए ए बी त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस थ्योरम से, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, पाइथागोरस थ्योरम होती है ए बी का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का, इसे बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम। अब हमें ए बी निकालना, तो देखिए ए बी स्क्वायर ऐसे रहा, ए सी क्या है, ए सी देखिए चित्र में देखिए x two minus x one, A C है x two minus x one का होल स्क्वायर, ठीक। और बी सी कितना है y two minus y one, ये मैंने अभी निकाली, टोटल है वाई टू और ये वाई वन, तो ये हो जाएगी y two minus y one, y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक। अब इसका स्क्वायर रूट ले लें, तो स्क्वायर रूट लेंगे तो ए बी कितना हो जाएगा अंडर रूट में, ये देखिए यही फॉर्मूला है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, तो यही फॉर्मूला है, ये कहलाती है दो बिंदुओं के बीच की दूरी, ठीक है। तो इसे आप फॉर्मूले को आपको याद करना है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्नावली 7.1 निम्न बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए दो बिंदु हैं, इनके बीच की दूरी हमें निकालनी है। तो हम सबसे पहला काम ये करेंगे, जो पहला बिंदु है उसको हम लिखेंगे ऐसे ए और लिखेंगे यहाँ पे टू कोमा थ्री, और जो दूसरा बिंदु है उसको लिखेंगे बी और यहाँ पर लिखेंगे फोर कोमा वन। अब हमें इनके बीच की डिस्टेंस निकालनी है, तो जो पहला पॉइंट है उसे लिखेंगे हम एक्स वन वाई वन।
क्या कहेंगे इसको? एक्स वन वाई वन। और जो दूसरा देखिए बिंदु जब भी लिखे जाएंगे कोमा लगा कर लिखे जाएंगे और ब्रैकेट के अंदर लिखे जाएंगे, यानी सर्कुलर ब्रैकेट के अंदर, इसे सर्कुलर ब्रैकेट बोलते हैं या छोटा ब्रैकेट। और जो दूसरा वाला पॉइंट है इसको लिखेंगे हम एक्स टू वाई टू। अब हमें ए और बी के बीच की दूरी निकालनी है, तो इसके लिए पहले लगाएंगे हम सूत्र, ठीक है। तो निम्नलिखित बिंदु युग्मों के बीच की दूरी, तो बिंदु लैंग्वेज लिखेंगे बिंदु ए ब बी के बीच की दूरी, बीच की दूरी। तो इसका फॉर्मूला है जो हमने अभी आपको दिखाया था। क्या फॉर्मूला? अंडर रूट भुजों के अंतर का स्क्वायर, यानी एब्सिसा का डिफरेंस का स्क्वायर, और फिर कोटियों का अंतर यानी ऑर्डिनेट का डिफरेंस, कोटियों क्या मतलब y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे जो वैल्यू है वो हम रख देंगे। वैल्यू क्या है हमारी? वैल्यू देखिए, वैल्यू है एक्स टू की जो वैल्यू है वो है चार, एक्स वन की जो वैल्यू है वो है दो, दो और ब्रैकेट ऐसे लगा, स्क्वायर लगा दिया। वाई टू की जो वैल्यू है वो है वन, वाई वन की वैल्यू है वो है थ्री, और ये स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करेंगे, चार में से दो है कितने बचे? दो, स्क्वायर ऐसे रहेगा। अब देखिए एक में से तीन जाएंगे, माइनस का तीन बचेगा, माइनस का दो, लेकिन स्क्वायर होने की वजह से क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। दो का वर्ग हो गया चार और दो का वर्ग चार, तो स्क्वायर की वजह से कैसा हो गया, प्लस हो गया। ये हो गया आठ। अब आठ के हम टुकड़े करेंगे, कैसे करेंगे आठ के टुकड़े? देखिए आठ के होंगे दो गुणा दो गुणा दो। अब जो पेयर बनता है उनमें से एक बाहर निकाल लेंगे, तो जाएगा टू अंडर रूट टू। अब चूंकि दूरी है तो यहाँ पर हम लिखेंगे मात्रक, और अंग्रेजी में लिखना चाहे तो लिखेंगे यूनिट। ये हमारा हो गया आंसर। तो बिल्कुल ऐसे ही देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड और थर्ड है, इनका भी सॉल्यूशन मैं देता हूँ। आप पहले इनको स्वयं करें और उसके बाद वीडियो पॉज कर दें, पॉज करने के बाद उनके आंसर को चेक करें। तो मैं इन सेकंड और थर्ड का भी आंसर आपको दे रहा हूँ, यानी सॉल्व करके आपको बता रहा हूँ। तो लीजिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड और थर्ड मैंने सॉल्व कर दिया है, आप यहाँ पे अपना आंसर मिला सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला वही जैसे कि पहला क्वेश्चन बिल्कुल सेम वैसे किया है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि अगर ये एक जैसे चिन्ह है, जैसे देखिए यहाँ पर देखिए दोनों एक जैसे चिन्ह है तो हमेशा माइनस होगा। देखिए यहाँ पे माइनस होगा, देखिए पाँच और एक का जो अंतर है वो कितना आ गया चार, और अपोजिट चिन्ह है तो वो हमेशा प्लस होंगे। देखिए यहाँ भी इसके और इसके जो चिन्ह है वो भी एक जैसे हैं, इसलिए यहाँ पे माइनस होगा।
कभी कन्फ्यूजन हो तो आप ये रखें ध्यान से हमेशा कि अगर एक जैसे चिन्ह, एक जैसे का मतलब चाहे दोनों प्लस प्लस हो चाहे दोनों माइनस माइनस, तो हमेशा जो है सब्ट्रैक्ट होगा। और अपोजिट चिन्ह है यानी कि एक प्लस है दूसरा माइनस है, या एक माइनस है दूसरा प्लस है, तो हमेशा जो होगा वो सब माइनस होगा, ठीक है, सब्ट्रैक्ट होगा हमेशा, यानी कि जो घटाना नहीं है आपको। तो इसे आप जो है शॉर्टकट में भी ऐसे कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे मैंने ये क्वेश्चन कर दिया, ये आंसर आप इसका देख सकते हो। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन मैंने तीसरा वाला भी यहाँ पे कर दिया है। तो यहाँ पे पहला पॉइंट देखिए यहाँ पे ये काम कर रहा है एक्स वन वाई वन का, ए कोमा बी, ये काम कर रहा है एक्स टू वाई टू का, और ये जैसा कि मैंने देखिए अभी आपको बताया था, पहला देखिए यहाँ पे ये ए और ये वाला माइनस का, ये दोनों कैसे हैं, अपोजिट है। तो अपोजिट है देखिए यहाँ पे दोनों, हमने क्या कहा था, अगर एक जैसे चिन्ह है तो हमेशा माइनस होंगे और अपोजिट चिन्ह है तो हमेशा प्लस होंगे। तो देखिए यहाँ पर अपोजिट चिन्ह है इसलिए यहाँ पर देखिए प्लस हो गया, ठीक है। दूसरे वाले देखिए अपोजिट चिन्ह है इसलिए यहाँ पर कैसे हो गए, प्लस हो गए, ठीक। तो देखें जो एक जैसे चिन्ह है तो क्या होना है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, अगर एक जैसे चिन्ह है तो हमेशा माइनस और अपोजिट चिन्ह है तो हमेशा प्लस, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो इसी रूल का देखिए यहाँ पे फॉलो हुआ, ये हमने लगाया यहाँ पे, एक जैसे चिन्ह एक्स टू कैसा है यहाँ पे माइनस का और एक्स वन कैसा है प्लस का, तो यहाँ पर देखिए दोनों प्लस हो गए, ठीक। इसका सॉल्व किया, आंसर आ गया। ये क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पे आ गया है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, पहले इसको देखिए पढ़ेंगे अच्छे से। क्या है क्वेश्चन, निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु ये संरेख है। तो संरेख का मतलब क्या होता है पहले जरा समझेंगे। देखिए जब दो या दो से अधिक बिंदु, दो नहीं दो से अधिक बिंदु, जब दो से अधिक बिंदु एक ही रेखा में हो ऐसे करके, तो इन बिंदु को हम बोलते हैं संरेख बिंदु। अब जरा ध्यान से समझेंगे, मान लीजिए एक पॉइंट यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और यहाँ पर है, ठीक है। हम इनके बीच की डिस्टेंस निकालें, ये वाली और ये वाली डिस्टेंस निकालें, ठीक, और फिर निकालें ये वाली डिस्टेंस, यानी हम तीनों पॉइंट की डिस्टेंस निकालनी है, फर्स्ट सेकंड, सेकंड थर्ड और थर्ड फर्स्ट। अगर इन दो की डिस्टेंस का सम, यानी छोटी जो दो दूरियाँ उन दोनों का जोड़ बड़ी दूरी के बराबर आ जाए, तो ये पॉइंट ऊपर नहीं होगा, कहाँ हो जाएगा, इसी पे आके लेट जाएगा, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है अगर हम यहाँ मान लें थोड़ी देर के लिए ऐसे, लेकिन अगर ये दोनों दूरियों का जोड़ इस दूरी के बराबर आ जाता है तो ये पॉइंट ऊपर नहीं होगा, इस पे आके लेट जाएगा। और जैसे इस पे लेट के आएगा तो हम इसे कहेंगे संरेख। तो कुल मिलाकर ये है शॉर्टकट में कि हमें तीनों बिंदुओं के बीच की दूरी निकालनी है, छोटी दो दूरियों का योग करना है, उसका योग बड़ी दूरी के बराबर आ गया तो लिखेंगे ये बिंदु संरेख है, अदरवाइज नहीं। तो देखिए क्या करता हूँ मैं, सबसे पहले जो पहला पॉइंट है उसे ए लिख लेते हैं, जैसा कि पहले मैंने बताया था।
जो दूसरा पॉइंट है उसको बी लिख लेते हैं, कितना है? दो कोमा थ्री, ठीक है। जो तीसरा पॉइंट है उसे लिख लेते हैं सी, और इसे लिखेंगे हम माइनस दो कोमा माइनस के ग्यारह, ठीक। तो हम देखिए पहले ए बी के बीच की दूरी निकालेंगे, इसे हमने कह दिया एक्स वन वाई वन। तो मैं पहली दूरी तो बिल्कुल डिटेल से निकालेंगे और उसके बाद आप सॉर्ट कर देंगे। कैसे सॉर्ट करेंगे ये भी मैं यहाँ बताऊँगा, पहले आप पूरा डिटेल से निकालेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे दूरी ए बी। ए बी के लिए वही फॉर्मूला लगाएंगे घिसा पिटा जो अभी आपने याद कर चुके हैं। क्या है? भुजों के अंतर का स्क्वायर, यानी x two minus x one का स्क्वायर और y two minus y one का स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। भुजों का अंतर और कोटियों का अंतर। देखिए x two minus x one, x two कितना है यहाँ पे? दो है, एक्स वन कितना है? वन है, और ये आ गया देखिए वाई टू कितना है यहाँ पे? वाई टू है तीन, वाई वन है कितना? फाइव। इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करा तो देखिए कितना आया, दो में से एक गया एक, एक का वर्ग एक ही होता है। अब देखिए माइनस का बड़ा है तो माइनस का दो बचेगा, इसको हम सॉल्व करेंगे, एक और दो का वर्ग हो गया चार, ये सॉल्व होकर आ गया रूट पाँच, ठीक है। ये आ गया हमारी ए बी, ठीक, इसे लिखा हमने मात्रक। अब बिल्कुल इसी प्रकार अब हम निकालेंगे बी सी। देखिए बी सी निकालने के लिए हम अब डिटेल से नहीं करेंगे, ठीक है। अब हम इसको जो है शॉर्ट में बी सी को निकाल लेंगे। अब कैसे निकालेंगे, देखिए शॉर्ट में ना हम फॉर्मूला लिखेंगे ना कुछ लिखेंगे, हम देखिए डायरेक्ट बी सी निकालेंगे। तो अगर इस तरह क्वेश्चन आता है तो आप एक डिस्टेंस तो पूरी निकल सकते हैं, बाकी आप शॉर्ट में निकाल सकते हैं। तो देखो मैं बी सी शॉर्ट में निकालने जा रहा हूँ, ज़रा ध्यान से देखें। देखो कोई फॉर्मूला नहीं, कुछ नहीं, आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। बस एक क्या करना हमें, जो पहले पॉइंट हैं इनका अंतर लेना, जो कोटियों का अंतर। तो देखिए अपोजिट चिन्ह है तो हमने क्या बताया था, बस प्लस कर दो। तो देखिए अपोजिट चिन्ह है तो इनको प्लस कर दीजिए। बहुत ही आसान तरीका, कोई नहीं बताएगा ये तरीका आपको। अब देखिए दूसरा वाला देखिए, सेकंड वाला, अपोजिट चिन्ह है तो प्लस कर देना है और एक जैसा चिन्ह है तो माइनस कर देना। ये भी देखिए अपोजिट चिन्ह है तो ग्यारह तीन हो गए चौदह। कुछ नहीं करना है, बहुत शॉर्ट मानना है। लेकिन शॉर्ट कब मानना है, जब पहले वाला स्टेप आप पूरा दिखा चुके होंगे। अगर पहला स्टेप भी आपने शॉर्ट मार दिया तो नंबर कट जाएगा। तो चौदह चौदह का वर्ग होता है एक सौ छियानवे, कितना हो गया ये एक सौ छः छः बारह का दो और उन्नीस और एक छः छः बारह का दो, छः छः बारह का दो, एक हासिल उन्नीस से बीस और एक हो गया इक्कीस, ठीक है। अब हम करते हैं बी सी के बाद निकालेंगे सी ए।
निकालेंगे हम सी ए। तो सी ए, फिर देखिए इसको भी मैं शॉर्ट में निकालूंगा, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, शॉर्ट तरीका आपको बता दिया है। तो क्या करना, फर्स्ट और लास्ट, देखिए कैसे चिन्ह, देखिए इनके चिन्ह कैसे हैं, पहले अपोजिट चिन्ह है तो प्लस कर दीजिए, यानी कि तीन का स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए ये वाले कैसे चिन्ह है, अपोजिट चिन्ह है तो प्लस कर दो, अगर एक जैसे चिन्ह होते तो माइनस कर देते, ठीक है। तो ग्यारह पाँच हो गए सोलह, कुछ नहीं करना, बहुत आसान। तीन का वर्ग हो गया नौ, सोलह सोलह होते हैं दो सौ छप्पन, तो दो सौ छप्पन और नौ कितना हो गए दो सौ पैंसठ, ठीक। अब देखिए हमने बताया था आपको कि छोटी जो दूरियों का सम बड़ी दूरी के बराबर आना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर तो ये तो अंडर रूट में है, तो इसका मतलब हमें इसका वर्गमूल निकालना पड़ेगा। पहले वर्गमूल निकाल के तभी तो मालूम चलेगा। तो सबसे छोटी दूरी देखिए पता चल रहा हमें ए बी कितनी है, यहाँ पर देखिए क्योंकि ए बी प्लस छोटी वाली है दो सौ बारह और पाँच, छोटी वाली को हम प्लस करेंगे, A B plus B C, A B है रूट पाँच, बी सी है दो सौ बारह, ठीक। और इसको हम प्लस करके यहाँ लिख देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर सी ए है, इसका भी हमें वर्गमूल निकालना है और इसे लिखेंगे यहाँ। ये दोनों सेम टू सेम आना चाहिए, अगर ये सेम टू सेम है तब तो ये संरेख होंगे, अदरवाइज संरेख नहीं होंगे। तो हम इसका वर्गमूल निकाल कर लिख देते हैं। तो यहाँ पर देखिए रूट फाइव का स्क्वायर रूट जो है टू पॉइंट टू थ्री है और दो सौ बारह का जो स्क्वायर रूट है यानी वर्गमूल है वो चौदह पॉइंट फाइव सिक्स है। दोनों का सम करा सोलह पॉइंट सेवन नाइन आया। इसी तरह दो सौ पैंसठ का जो वर्गमूल है वो सोलह पॉइंट टू सेवन। आप देखिए ये दोनों डिफरेंट है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे चूँकि A B plus B C not equal to C A, ठीक है, अतः ये संरेख नहीं है, इसलिए संरेख नहीं है। क्या लिखना है, संरेख नहीं है। अब देखिए आपको ये प्रॉब्लम आ रही होगी कि हम इनका वर्गमूल कैसे निकालें। तो वर्गमूल निकालने की भी हमने शॉर्ट ट्रिक बना रखी है। अगर आपको वर्गमूल निकालना सीखना है तो आप लिखें S P Saini sir short trick square root, यानी वर्गमूल निकालने की शॉर्ट विधि, तो आपको वीडियो मिल जाएगी। वहाँ से आप शॉर्ट तरीके में इनका वर्गमूल निकालना भी सीख सकते हैं, या कक्षा आठ में भी आपने सीखा हुआ वर्गमूल निकालना, तो आप इसका वर्गमूल निकाल लें। अतः बिंदु संरेख नहीं है, ठीक है। अगर ये बराबर आ जाता तो संरेख होता। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ पर देखिए हमने देख सकते हैं। तो आगे के क्वेश्चन करने से पहले हम देंगे कुछ BASIC CONCEPT जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस क्रम में देखिए सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे है संरेख का प्रतिबंध। ये जो फॉर्मूला फर्स्ट वाला वो अभी आपको आगे मिलेगा। यहाँ पे जो यूज हो रहा है इस एक्सरसाइज में वो होगा सेकंड वाला।
ठीक है, इसमें क्वेश्चन नंबर तीन में भी हमने यूज किया था कि तीन बिंदु दे रखे हों ए बी सी, संरेख कब होते हैं, तो हमें करना क्या होता है, उनकी डिस्टेंस निकालनी होती है तीनों पॉइंटों की, और किन्हीं दो का सम अगर बड़ी डिस्टेंस के इक्वल आ जाता है तो वो बिंदु जो होते हैं संरेख होते हैं। ठीक है, कोई सी भी दो साइड का सम, यानी कोई सी भी दो साइड का सम, छोटी दो साइड का सम अगर बड़ी साइड के सम के इक्वल हो, छोटी दो भुजाओं का योग बड़ी भुजा के बराबर हो, तो वो तीन बिंदु संरेख होते हैं। ये पहला वाला जो इसका फॉर्मूला हम अगली एक्सरसाइज में आपको पूरा डिटेल से बताएंगे। फिलहाल आप इसे लर्न करना चाहें, याद करना चाहें तो याद कर सकते हैं। ये संरेख का प्रतिबंध है। अब इसी में देखिए कुछ और फॉर्मूले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, नाइन महत्वपूर्ण परिणाम, ये बहुत ही महत्वपूर्ण परिणाम है, इन्हें आप याद कर लीजिए क्योंकि इनकी ज़रूरत है। सबसे पहले देखिए त्रिभुज किसे कहते हैं। छोटी दो भुजाओं का योग अगर तीसरी भुजा से बड़ा होता है तो त्रिभुज बन जाएगा, अदरवाइज त्रिभुज नहीं बनेगा। त्रिभुज तभी बनता है जब छोटी दो भुजाओं का योग बड़ी भुजा से बड़ा हो, ऐसा है तो त्रिभुज बन पाएगा, अदरवाइज त्रिभुज नहीं बन पाएगा। समद्विबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं उसे हम समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। यानी कोई भी त्रिभुज ऐसा हो जैसे ये है और इसकी कोई सी दो साइड क्या हो, सेम टू सेम हो, तो उसे हम समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? देखिए एक कोण नब्बे अंश का हो, ठीक है, तो उसे हम समकोण त्रिभुज कहते हैं। ये जो होता है कुछ इस टाइप का होता है और इसका जो एक कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है। एक और भी पहचान है, बड़ी भुजा का वर्ग, यानी कि जो सबसे बड़ी भुजा है उसका जो वर्ग है छोटी दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो, यानी बड़ी भुजा का स्क्वायर छोटी जो दो साइड है उनके स्क्वायर के सम के इक्वल हो तो भी इसे हम समकोण त्रिभुज कहते हैं। समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, यानी वो समद्विबाहु भी हो और समकोण भी हो तो उसे हम समद्विबाहु समकोण त्रिभुज कहते हैं। समांतर चतुर्भुज, सम्मुख भुजाएं बराबर एवं समांतर, यानी कि ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं क्या हो, बराबर हो और कैसी हो, समांतर। जैसे देखिए ये वाले इस टाइप का, तो उसे हम समांतर चतुर्भुज कहते हैं। समलंब, सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर, यानी कि ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर हो, बाकी जो दो भुजाएं वो किसी भी प्रकार की हो सकती हैं, लेकिन एक भुजा का जो युग्म है वो समांतर होना चाहिए, ठीक है, बराबर नहीं समांतर, ये इसके समांतर होना चाहिए। अगर ऐसा है तो हम उसे समलंब कहते हैं। समचतुर्भुज देखिए नाम से ही क्लियर है, सम में समान, चतुर्भुज में चतुर्भुज, यानी समान भुजाओं वाला चतुर्भुज। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर हों उसे हम समचतुर्भुज कहते हैं। कहने का मतलब वर्ग भी एक समचतुर्भुज होता है। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर हों उसे हम समचतुर्भुज कहते हैं। वर्ग को भी हम समचतुर्भुज कहते हैं, लेकिन समचतुर्भुज को वर्ग नहीं कहेंगे। आयत, सम्मुख भुजाएं बराबर एवं विकर्ण बराबर हो, ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं क्या हो, बराबर हो और इसके जो विकर्ण हैं वो भी बराबर हो। ये बी वाले विकर्ण ये बराबर हो और आमने सामने वाली भुजाएं ये वाली इसके बराबर हो, ये वाली इसके बराबर हो, तो उसे हम आयत कहते हैं। वर्ग जैसा कि मैंने अभी बता ही दिया है, जिसकी सभी भुजाएं बराबर हैं और साथ में विकर्ण भी बराबर है तो उसे हम वर्ग कहते हैं। अब देखिए वर्ग को हम समचतुर्भुज कहते हैं। इसके सम्मुख भुजाएं क्या होंगी? बराबर, और इसके जो विकर्ण हैं वो भी आपस में बराबर होने चाहिए। तो ये बात आप नोट कर लीजिए, अच्छे से पता होनी चाहिए क्योंकि इनका इसमें यूज होने वाला है। तो लीजिए सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पे आ गया है। मैं इसको थोड़ा सा सेट कर देता हूँ। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं क्वेश्चन है, जांच कीजिए कि क्या बिंदु ये समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो अभी हमने जो लैंग्वेज दिखाई थी उसमें क्या बताया था समद्विबाहु के लिए, हम इसकी तीन भुजाएं हैं, तीनों को कैलकुलेट करेंगे। अगर इनमें से कोई सी दो समान आ जाएंगी तो हम कहेंगे कि ये जो बिंदु हैं वो वास्तव में समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था, एक बार फिर बता दे रहे हैं, पहले इसे लिख देते हैं ए, ठीक है, ना भी लिखोगे तब भी काम चल जाएगा, लेकिन आप लिख लो इस तरह से तो ज़्यादा बढ़िया। उसके बाद सी सेवन कॉमा माइनस टू, ठीक है। देखिए एक डिस्टेंस तो हम पूरी निकाल कर दिखाते हैं, एक्स वन बाई वन और एक्स टू बाई टू। तो एक तो दूरी आप पूरी निकाल कर दिखाएंगे फॉर्मूले से, बाकी शॉर्ट में कर देंगे। कैसे करेंगे शॉर्ट में वो मैं भी बताऊंगा आपको। तो देखिए सबसे पहले निकालना ए बी, निकालना ए बी। तो इसके लिए पहले फॉर्मूला लिखेंगे पूरा। फॉर्मूला फॉर्मूला है एक्स टू एक्स वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ मैं आपकी जानकारी के लिए ये बताना चाहूँगा कि x two minus x one की जगह आप x one minus x two भी लिख सकते हैं, आंसर में कोई अंतर नहीं आने वाला है। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो एक्स टू की जो वैल्यू है वो कितनी है, छः है। एक्स वन की जो वैल्यू है वो पाँच है, ये रख दी देखिए वैल्यू हमने। और इसको आप देखिए बड़े प्यार से सॉल्व करना है। बाई टू है चार और वाई वन है आपके पास माइनस दो, माइनस पहले से ही है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो छः में से पाँच गए एक बचेंगे। इसी प्रकार से चार और दो शायद छः होते हैं। अब इनका स्क्वायर करेंगे, एक का स्क्वायर एक होता है, छः का स्क्वायर होता है छत्तीस, और हमने जोड़ा इसको आ गया सैंतीस, ठीक है। तो ये क्या आया, ए बी आया। इसे हम यहाँ लिख देंगे मात्र, ठीक है। अब हम क्या निकालेंगे, बी सी। अब जरा ध्यान देना, यहाँ पे आपको थोड़ा नोट करने वाली बात है। बी सी अब हम देखिए जब हमने पहली डिटेल से निकाल दी है तो बी सी को हम डायरेक्ट निकालेंगे। देखो कैसे निकलेगी डायरेक्ट, इट्स अ मैजिक। देखो तो हमें क्या करना है, जो पहले पॉइंट है बी सी निकालना, तो बी ये है और सी ये है। यहाँ देखना है कि इनके जिन चिन्ह जो है वो कैसे हैं, सेम है या अपोजिट है। अगर सेम साइन है तो इनको माइनस करके लिख देना, यानी सात और छः का जो अंतर है वो कितना, एक, बस डायरेक्ट देखिए एक का स्क्वायर। अब दूसरा देखिए अगर अपोजिट साइन है तो उनको प्लस करके लिख देना। देखिए छः यहाँ पर चार कैसा प्लस का है, दो कैसा माइनस का, तो अपोजिट चिन्ह है यानी एक प्लस का एक माइनस का, तो इनको जोड़ कर लिख देना, बस लो जी हो गया।
एक और छः का वर्ग हो गया छत्तीस। तो हम इसलिए देखिए ऐसा इसमें कर सकते हैं, स्टार्टिंग में आपको ऐसा नहीं करना वरना आपके मार्क्स कट जाएंगे। तो देखिए ये आ गया मात्रा, बात समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी नहीं आई तो लीजिए एक बार फिर और बता रहा हूँ मैं, बी सी आ गया, अब हम निकालेंगे सी ए। सी ए का मतलब सी और ए के बीच की दूरी। तो देखो ये भी आने वाली है, देखिए इस मिनटों में। तो सबसे पहले पॉइंट देखिए जरा आप नोट करिए, पहले पॉइंट क्या है। तो पहला जो पॉइंट है ये वाला देखिए, ये वाला पीला कर दिया जिससे मुझे आपको दिखाई दिया। तो देखिए यहाँ पे कैसा चिन्ह है, ए सी निकालना है तो ए और सी को देखेंगे, तो दोनों ही प्लस के हैं, सेम साइन है, यानी एक जैसे चिन्ह है। जब एक जैसे चिन्ह है तो हमने क्या बताया था, एक जैसे चिन्ह में हमने बताया था अंतर करके लिख देना है। तो पाँच और सात का जो अंतर है वो कितना है, दो है। तो लीजिए दो का स्क्वायर आ गया, बीच में प्लस का चिन्ह लगा दीजिए। अब देखिए दूसरा वाला, दूसरे वाले के लिए मैं फिर यहाँ पे ये देखिए मैंने ग्रीन कर दिया जिससे आपको दिख जाए। देखिए अब ग्रीन वाले को देखिए, एक जैसे चिन्ह है या अलग अलग है, एक जैसे चिन्ह है। तो एक जैसे चिन्ह में हमने क्या बताया, इनका अंतर करके लिख देना। तो भाई दो में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा, जीरो। ठीक है, अलग अलग चिन्ह है तो जोड़ के लिखना है, एक जैसे चिन्ह है चाहे वो दोनों प्लस के हों चाहे दोनों माइनस के हों, ठीक है, तो उनको माइनस करके लिखना है, यानी उनका अंतर लिखना है। तो यहाँ पर देखिए पाँच और सात एक जैसे थे तो उनका अंतर मैंने लिख दिया है। यहाँ पे दो और दो एक जैसे हैं तो इनका भी मैंने अंतर करा, तो दो में से दो घटाएंगे तो जीरो। अब देखिए सोल्व हो गया, ये आपके हाथ में आ गया, चार का वर्गमूल हो जाएगा दो। तो हमें क्या बताना था, हमें ये बताना था कि क्या ये समद्विबाहु त्रिभुज है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं समद्विबाहु त्रिभुज के लिए दो भुजाएं सेम टू सेम होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ए बी और ये वाली देखिए बी सी बिल्कुल सेम टू सेम आई है, तो इसका मतलब ये जो त्रिभुज है वो समद्विबाहु त्रिभुज है। तो इसी बात को हम नीचे थोड़ी सी लैंग्वेज के रूप में यहाँ पर लिख देंगे, चूंकि ए बी बराबर बी सी बराबर कितना, रूट सैंतीस, अतः यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है। ये वाली बात आपको लिखनी पड़ेगी क्योंकि बिना लिखे नहीं पता चलेगा। समद्विबाहु इसका प्रकार यदि कोई है तो बताइए, अपने उत्तर के लिए कारण भी बताइए। तो यहाँ पर देखिए चार निर्देशांक हमें दे रखे हैं, हम क्या करेंगे, इन सभी के बीच की दूरी निकालेंगे और दूरी निकालने के बाद फिर उसके आधार पर हम कहेंगे कि ये जो चतुर्भुज है वो किस प्रकार का है। अगर वर्ग होगा तो सभी भुजाएं बराबर होंगी, साथ में विकर्ण भी बराबर होगा, और अगर समचतुर्भुज होगा तो चारों भुजाएं बराबर होंगी, अगर आयत होगा तो इसकी आमने सामने वाली दो भुजाएं बराबर होंगी। ठीक है, तो पहले हम इनकी भुजाएं निकालेंगे, उसके बाद हम बताएंगे कि ये किस प्रकार का चतुर्भुज है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देखिए कर रहे हैं। पहले क्वेश्चन जैसे कि हमने बताया था, पहले ही जो डिस्टेंस निकालें वो आप पूरा निकालें, ठीक है, बिल्कुल भी शॉर्ट ना करें। अगर आप शॉर्ट करेंगे तो नंबर आपके कट जाएंगे, इसलिए पहला जो डिस्टेंस है वो पूरी निकालनी है। तो इसे हम कह देंगे ए, दूसरा पॉइंट हो जाएगा बी, बी क्या हो जाएगा वन कोमा जीरो, उसके बाद C minus one comma two, और उसके बाद आएगा डी। डी कितना है माइनस थ्री कोमा जीरो। तो जैसा कि हमने बताया था, पहला वाला हमने कहा एक्स वन वाई वन, और जो दूसरा पॉइंट होगा वो होगा एक्स टू वाई टू। ठीक है, अब हम यहाँ से निकालेंगे distance A B. A B के लिए फॉर्मूला, फॉर्मूला जैसा कि आप जानते हैं, फॉर्मूला है x two minus x one का whole square, x two minus x one का होल स्क्वायर। क्योंकि हम वहाँ पे क्वेश्चन नंबर हाँ, इसका हम ये कर रहे थे, तो ए बी के लिए हमने ये फॉर्मूला लगाया x two minus x one का होल स्क्वायर और y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये फॉर्मूला देखिए यहाँ पर लग चुका है। जैसा कि मैंने बताया था कि पहली डिस्टेंस तो आप डिटेल से निकाल लिए, उसके बाद शॉर्ट लगा देना। तो देखिए एक्स टू कितना है यहाँ पे, ए <coughs> सॉरी एक्स टू है एक और एक्स वन है यहाँ पे माइनस एक, तो ये हो जाएगा प्लस का एक। यहाँ पे वाई टू कितना है, वाई टू है जीरो और वाई वन है माइनस का दो, तो माइनस पहले से ये प्लस हो जाएगा। अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा दो का वर्ग हो गया चार, ये हो गया दो का वर्ग चार, और सॉल्व किया ये हो जाएगा आठ। ठीक है, चाहो तो आठ को हम टू रूट टू ले सकते हैं, लेकिन इतने से काम चल जाएगा। तो ये हो गया हमारा ए बी। अब इसके बाद हम निकालेंगे बी सी। तो जैसा कि मैंने बताया था कि अब हम इसमें शॉर्ट में निकालेंगे। शॉर्ट में देखिए एक बार आपको डिटेल से गलत हो सकता है, लेकिन जब हम शॉर्ट निकालेंगे वो कभी गलत नहीं होगा अगर आपने अच्छे से समझ रखा है। तो बी सी का मतलब देखिए ये वाले, ये दोनों पॉइंट, तो इनका डिफरेंस लेंगे पहले हम माइनस वन, देखिए अपोजिट साइन है तो हमने कहा था प्लस कर देंगे, तो एक और एक हो जाएगा दो। और देखिए सेम साइन है तो हमें क्या करना है, उनका अंतर लेना, जीरो और दो का अंतर हो गया दो। तो सॉल्व करेंगे, दो दूनी चार, दो दूनी चार और सोलह का आ गया रूट एट। ठीक है, ये आ गया बी सी, और पहले हमने निकाला ए बी। ठीक, इसके बाद हम निकालेंगे बी सी के बाद आएगा सी डी। क्या निकालेंगे हम इसके बाद, सी डी। लीजिए देखिए सी डी निकाल रहे हैं, तरीका आपको मालूम ही चल चुका है। तो सी डी में देखिए इसका डिफरेंस एक जैसा चिन्ह है तो प्लस करना, यानी चार का स्क्वायर। और देखिए यहाँ पर दो और जीरो का अंतर एक जैसे हैं, अंतर करेंगे दो का स्क्वायर, सॉल्व करेंगे दो और जीरो का अंतर एक जैसे हैं, तीन और एक का अंतर लेना, यहाँ पर दो आएगा क्योंकि एक जैसे चिन्ह है। एक जैसे चाहे वो प्लस प्लस हो चाहे माइनस माइनस हो, हमें वही लेना। तो ये हो जाएगा सोलह के चार और ये हो जाएगा अंडर रूट आठ। ठीक है, सी डी।
अब इसके बाद हम निकालेंगे सी डी के बाद A B B C C D D A, ठीक है। तो डी ए देखिए क्या होगा, डी और ए, तो यहाँ पे देखिए माइनस वन है, यहाँ पे कितना माइनस एक जैसा है, तो एक जैसा है तो अंतर लेना है, दो का स्क्वायर, यहाँ पे माइनस दो, यहाँ पे जीरो, ये देखिए अपोजिट है, तो अपोजिट है तो इन्हें प्लस करेंगे, लेकिन माइनस दो में जीरो जोड़ेंगे तो माइनस दो ही रहेगा, यानी कि दो का स्क्वायर। इसे हमने सोल्व करा, चार, ये आ गया रूट एट। तो यहाँ पे डी ए जो आ गया वो रूट एट आ गया, ठीक है। सी डी कितना आ गया, ये भी रूट एट आ गया। अब इसके बाद हम निकालेंगे इसके डायगोनल। डायगोनल का मतलब होता है, देखिए ये ऐसे ए सी और बी डी, ये डायगोनल कहलाते हैं। हम निकालेंगे इसके विकर्ण। तो विकर्ण क्या होगा, ए सी, तो ए सी कितना होगा, देखिए डायरेक्ट निकालें, ए सी का मतलब फर्स्ट और थर्ड, पहला और तीसरा। तो देखिए अपोजिट चिन्ह है तो जुड़ जाएंगे, दो का स्क्वायर, और यहाँ पर देखिए माइनस दो, ये अपोजिट चिन्ह है, ये भी प्लस हो जाएंगे। अच्छा एक जैसे चिन्ह है तो इसमें माइनस करेंगे, यानी जीरो आएगा ये, ठीक है। ए और सी में अपोजिट चिन्ह है तो जुड़ जाएंगे, दो और दो हो गए चार, सोल्व करा कितना आ गया सोलह, यानी कि आ गया चार। इसके बाद निकालेंगे ए सी के बाद आएगा D A C B D, B D, तो देखिए बी डी बी डी, तो आप देखिए फर्स्ट और यहाँ पर देखिए ये वाला अपोजिट चिन्ह है तो हमने क्या करना था, प्लस करना कर देना, और ये भी देखिए एक जैसे चिन्ह है तो माइनस कर देना तो जीरो ही रहेगा। सोलह का आ गया सोलह यानी कि चार। तो यहाँ पर देखिए चूंकि ए बी बिल्कुल वही क्वेश्चन है जो अभी हमने किया था चंपा चमेली वाला, A B is equal to B C is equal to C D is equal to D A, कितना आया है रूट अठारह, तथा विकर्ण, विकर्ण A C is equal to B D is equal to four, अतः ये वर्ग के शीर्ष हैं, ये लिख लेंगे, ये वर्ग के शीर्ष हैं।
वर्ग के शीर्ष। तो देखिए इस तरह से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो जैसा अब हमने फर्स्ट कर दिया, अब इसी तरह से आपको सेकंड करना और थर्ड करना। तो सभी डिस्टेंस निकालेंगे हम इनकी, ठीक है। उसके बाद जैसे वर्ग होता तो कंडीशन है, सबकी अलग अलग कंडीशन है। आयत में क्या होनी चाहिए, अपोजिट साइड इक्वल होनी चाहिए और विकर्ण इक्वल होनी चाहिए, ठीक। और स्क्वायर जो समचतुर्भुज होता है उसकी सभी भुजाएं बराबर होनी चाहिए। एक होता है समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है, विकर्ण अलग अलग होता है। तो ये आप देखिए दूसरा तीसरा मैं सॉल्व कर देता हूँ, आप इसको खुद करें और बाद में वीडियो को पॉज करके बाद में इसको मिलान करें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकंड। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकंड पार्ट स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है ये, हमें बताना है कि ये जो शीर्ष हैं वो किस प्रकार के चतुर्भुज के हैं। तो ए बी सी डी हमने मान लिया इसको, ए बी हमने निकाला, देखिए ये आया है रूट बत्तीस, बी सी निकाला। आपको बस पहला वाला पूरा डिटेल से निकाल कर दिखाना है, बाकी शॉर्ट में कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि ये चारों भुजाएं जो अलग अलग आई हैं, ठीक है। जब चारों भुजाएं अलग आएंगी तो हम लिखेंगे सभी भुजाएं असमान हैं, अतः यह एक सामान्य चतुर्भुज है। इसी का जो आपने कर लिया होगा, और मुझे लगता है कि आपका आंसर बिल्कुल ठीक आया होगा। तो आप देखिए अगला वाला भी चेक कर लीजिए, ये भी मैंने सॉल्व कर दिया है। इसमें क्या देखिए चारों सत, चारों भुजाएं बराबर आई हैं। ए बी ये निकाली मैंने, और बी सी निकाली है ये, और सी डी निकाली ये, और डी ए निकाली ये। तो यहाँ पर देखिए आमने सामने की भुजाएं, यानी कि ये वाली भुजा तो इसके बराबर आई है और ये वाली भुजा इसके बराबर आई है, और साथ में जो विकर्ण है ये ए सी और बी डी वो डिफरेंट आए हैं, यानी कि अलग अलग आए हैं। तो इस तरह का जो चतुर्भुज होता है उसे हम कहते हैं समांतर चतुर्भुज। क्या कहते हैं उसे? समांतर चतुर्भुज। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं समांतर हों यानी समान हो, तो उसे हम समांतर चतुर्भुज। ये आपकी स्क्रीन पे आ गया है क्वेश्चन नंबर सात क्या, पहले देखिए इसको पढ़ते हैं। क्वेश्चन है एक्स अक्ष पर वे बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने से समदूरस्थ है, यानी हमें एक्स अक्ष पे, पे वे बिंदु निकालने हैं। आप देखिए एक बात यहाँ पर हम बताते हैं आपकी जानकारी के लिए, एक्स अक्ष पे जो होता है वाई का मान जीरो होता है। एक्स अक्ष पे वाई का मान कितना होता है? जीरो, यानी कि वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है किस पे? एक्स अक्ष पे। तो एक्स अक्ष पे वे बिंदु ज्ञात कीजिए, तो इसका मतलब हमें केवल ये वाला एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकालते ही हमें एक्स अक्ष पे बिंदु मालूम हो जाएंगे, क्योंकि एक्स अक्ष पे वाई का मान तो जीरो होता है, यानी कि हमें एक आंसर हमारा आ चुका है, केवल एक्स और हमें निकालना है। और इसके लिए हमने इसको मान लिया ए, इसको मान लिया हमने बी, और इसे मान लिया हमने सी, ठीक है। और क्वेश्चन में क्या कहा कि ये दोनों दूरियां कैसी हैं, आपस में बराबर हैं। तो हम क्या करेंगे, ए बी दूरी निकालेंगे और बी सी दूरी निकालेंगे और इन दोनों को इक्वल रख देंगे, ठीक है। और इक्वल करके आंसर हमारे हाथ में आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं, ए बी दूरी निकालते हैं।
तो देखिए दूरी ए बी कैसे निकालेंगे, ए बी, ये ए बी फॉर्मूला आपने देखा ही है दूरी का, क्या formula, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए यहाँ पे किसी एक को एक्स वन वाई वन मान लीजिए, चलिए इसको मान लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसे मान लेते हैं हम एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक लैंग्वेज में ये लिख सकते हैं, माना एक्स अक्ष पर बिंदु एक्स कॉमा जीरो, तो ये वाली लाइन आप लिख दें, ठीक है। मैं चलिए यहाँ लिख देता हूँ, माना एक्स अक्ष, एक्स अक्ष पर बिंदु, बिंदु एक्स कॉमा जीरो है, क्योंकि एक्स अक्ष पे क्या होता है, वाई का मान जीरो होता है, तो एक्स अक्ष पर हमने जो बिंदु मान लिए वो एक्स कॉमा जीरो ले लिए, ठीक है। अब हमें यहाँ पे देखिए वैल्यू रख देते हैं, ए बी, एक्स टू की वैल्यू कितनी है, एक्स टू की वैल्यू है दो, एक्स वन की जगह हम रखेंगे एक्स, ये कोमा है, ठीक है, का whole square plus Y two की जगह कितना है, वाई टू की जगह है जीरो, वाई वन की जगह है माइनस के पाँच, अच्छा वाई टू की जगह है माइनस पाँच, उल्टा हो गया, वाई टू की जगह है माइनस पाँच और वाई वन की जगह है जीरो, ठीक। तो इसे थोड़ा सोल्व करना चाहें सोल्व कर लें, अदरवाइज आप इतना ही छोड़ सकते हैं, बाद में सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर का सूत्र लगेगा, तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर का सूत्र क्या होता है, ए का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर माइनस के टू ए बी, ए के स्थान पर है दो और बी के स्थान पर है एक्स, और माइनस पाँच में से जीरो घटाएंगे तो पाँच, पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, ये आ गया। अब देखिए इसको हम और सोल्व करते हैं, दो का वर्ग हो गया चार प्लस के एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा दो दूनी चार एक्स और प्लस पच्चीस। तो इसको हम देखिए और सोल्व करेंगे इसको, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस के फोर एक्स और पच्चीस से चार हो गए उनतीस, लीजिए ये आ गया हमारा ए बी, ठीक है। अब ए बी निकाला, इसी प्रकार से हम निकालेंगे ए सी। अब हम इसे डायरेक्ट निकाल देंगे जैसा कि हमने आपको सिखा रखा है। तो ए सी देखिए मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूँ, हमने बताया था भुजों का अंतर, तो भाई एक दो में से एक्स तो हम घटा नहीं सकते, तो क्या करेंगे, बस हम चिन्ह देखेंगे। यहाँ पे देखिए ये माइनस का है, यहाँ पे क्या प्लस का, अपोजिट चिन्ह है तो प्लस कर देना, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। दूसरा वाला देखिए नौ है, ये जीरो है, एक जैसा है तो अंतर करना है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ भी फॉर्मूला लगाएंगे वही वाला, x square plus A square plus B square plus two A B, जैसे मैंने ऊपर लगाया था ये वाला, बिल्कुल सेम यही लगा दिया, आपका मैंने थोड़ा शॉर्ट कर दिया, नौ नौ इक्यासी। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ये आया एक्स स्क्वायर प्लस के फोर एक्स और इक्यासी चार हो गए पचासी, ठीक है। ये आ गया हमारा ए सी। अब क्वेश्चन में कुछ दे रखा है, क्या लिखेंगे, दिया है, गिवन डेट। आप अंग्रेजी में लिख दें चाहे हिंदी में लिख दें, गिवन डेट यानी दिया है। क्या दे रखा हमें, A B is equal to A C. तो ए बी का मान अभी हमने निकाला, देखिए ताज़ा ताज़ा रख देता हूँ। ए बी का ये निकला हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस के फोर एक्स प्लस के उनतीस, और देखिए ए सी का भी हमने निकाला है, <clears throat> ये है एक्स स्क्वायर प्लस के फोर एक्स और प्लस के पिचासी। अब क्या करना है हमें, दोनों पक्षों का वर्ग करना, तो लिख देते हैं यहाँ पे वर्ग करने पर, ना भी लिखोगे तो भी कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। वर्ग करने पर जब वर्ग करेंगे तो दोनों पक्षों का अंडर रूट हट जाएगा। तो देखिए वर्ग कर दिया हमने, इधर भी वर्ग कर दिया और प्लस का पचासी। अब देखिए अपोजिट डायरेक्शन <clears throat> यानी कि अपोजिट बराबर से में एक जैसे वाले जो होते हैं वो कट जाते हैं, एक जैसे चिन्ह के, देखिए और क्या कटेगा और कुछ नहीं कटेगा, ठीक है। अब इसको हम पक्षांतर कर लेते हैं। जब हम पक्षांतर करेंगे तो क्या आएगा, देखिए ये हो जाएगा माइनस का फोर एक्स, इधर आके माइनस का फोर एक्स, ये है पिचासी, इधर आके माइनस का उनतीस और ये हो गया माइनस का एट एक्स, और ये पिचासी में से उनतीस माइनस कर दीजिए, कितना बचेगा, पंद्रह में से नौ गए छः और यहाँ बचा सात, सात में से दो गए पाँच, और ये हो जाएगा, देखिए एक्स बराबर मैं यहाँ कर देता हूँ, लाइन खींच दूँ जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो, तो एक्स बराबर आ जाएगा माइनस के छप्पन बटे आठ। ये माइनस चिन्ह कहाँ से आया, जो चलो मैं अभी यहाँ लगा देता हूँ जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। अब देखिए आठ से काट देंगे हम इसको, तो आठ से काटेंगे, आठ एकम आठ, आठ सत्ते छप्पन, तो जो एक्स की वैल्यू आ गई ये आ गई माइनस के सात। ठीक है, तो एक्स अक्ष पर बिंदु क्या हुए, इसलिए एक्स अक्ष पर बिंदु, एक्स अक्ष पर बिंदु क्या हुए, एक्स कोमा जीरो, एक्स का मतलब माइनस सेवन कोमा जीरो, ये आंसर आ गया। ठीक है, तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये आया। क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन है बाई का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु ये के बीच की दूरी दस मात्रक। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बाई का मान निकालना है। ये दो बिंदु हैं, इनके बीच की दूरी दस मात्रक है। तो ये जो पहला बिंदु है ये करेगा एक्स वन वाई वन का काम, और जो दूसरा बिंदु है ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का काम। ठीक है, अब इनके जो बीच की दूरी है वो हमें दे रखी है दस, तो हम निकालेंगे बीच की दूरी। तो देखिए फॉर्मूला लगाएंगे नाउ पी क्यू, यानी दो बिंदुओं के बीच की दूरी। तो ये सूत्र होता है X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब देखिए दो बिंदु के बीच की दूरी पी क्यू हमें दे रखी है दस मात्रा, तो पी क्यू के स्थान पर हमें क्या रख देना है यहाँ पे, दस रख देना। अब एक्स टू, एक्स टू के स्थान में कितना दस है, एक्स वन के स्थान में कितना है दो है, और देखिए वाई टू कितना है वाई, वाई वन जो है वो माइनस का तीन है, माइनस पहले से ये प्लस हो जाएगा। हल्का सा सॉल्व करते हैं, दस। अब यहाँ पर देखिए दस में से दो गए आठ, आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ। यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का सूत्र लगाएंगे, Y square plus three square plus two A B, यानी two into Y into three. ठीक है, इसे थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं। तो क्या आएगा यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर प्लस दो तिया छः वाई प्लस तीन तिया नौ, नौ और चौंसठ कितने होते हैं, नौ चौंसठ होंगे तिहत्तर। ठीक है, अब इसका हम वर्ग कर देते हैं। वर्ग करने पर जब वर्ग करेंगे तो दस का वर्ग कितना होता है सौ, इधर केवल अंडर रूट हट जाएगा, वाई स्क्वायर प्लस के सिक्स वाई प्लस के सेवेंटी थ्री। अब देखिए इसका हम पक्षांतर करेंगे, तो पक्षांतर करेंगे तो ये आएगा वाई स्क्वायर प्लस के सिक्स वाई प्लस के तिहत्तर माइनस के हंड्रेड। ठीक है, और ये हो गया जीरो। तो इसको हम लिखेंगे अब वाई स्क्वायर प्लस के सिक्स वाई, हंड्रेड में से तिहत्तर यानी कि ये बचा माइनस के सत्ताईस। अब इसके फैक्टर हो जाएंगे आराम से। ठीक है, नौ तिया सत्ताईस यानी नौ माइनस तीन। तो मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ। देखिए अब वाई स्क्वायर, इस सिक्स वाई की जगह हम क्या लिखेंगे, नौ माइनस थ्री वाई और माइनस के सत्ताईस। तो देखिए क्या हो गया ये वाई स्क्वायर प्लस के नौ वाई माइनस के तीन वाई और ये माइनस का सत्ताईस। तो कितना हो जाएगा ये, <clears throat> यहाँ से देखिए वाई कॉमन ले लें, क्या बचा वाई प्लस के नाइन, यहाँ तीन कॉमन ले लिया माइनस का, ये हो जाएगा वाई नौ तिया तीन नम सत्ताईस। अब देखिए वाई प्लस नाइन दोनों में कॉमन आ जाएगा और यहाँ बचेगा y minus three is equal to zero. तो देखिए हमने द्विघात वाले चैप्टर में आपने पढ़ा है, जब इस तरह के दो चीज़ आती हैं तो दोनों जीरो के इक्वल रख लेते हैं ऐसे करके, ठीक है। और यहाँ से y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस नाइन, तो एक आंसर तो आ गया ये वाला, और यहाँ से y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन। तो हमारा आंसर क्या हुआ, y is equal to minus nine और y is equal to three, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पे है। क्वेश्चन नंबर बिंदु, इसमें क्वेश्चन में क्या कहा है कि बिंदु Q जो है ये वाला जीरो कॉमा वन P और R से समदूरस्थ है, यानी कि बराबर दूरी पर है। तो हम यहाँ लिखेंगे गिवन डेट, यानी कि हमें दिया हुआ है। क्या है दिया हुआ, गिवन डेट हमें ये दे रखा है P Q is equal to Q R. भाई हिलाओ मत। तो पी क्यू कितना है, देखिए पी क्यू निकालेंगे हम दो बिंदुओं के बीच की दूरी के सूत्र से। तो हमने बता ही रखा है कैसे निकालेंगे, भुजों का अंतर और कोटियों का अंतर, फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर और माइनस के थ्री माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है। और क्यू आर कैसे निकालेंगे, इसमें भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी के सूत्र से, एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर और ये सिक्स माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है। इसे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सॉल्व करेंगे तो ये आ गया पाँच में से जीरो घटाओगे तो पाँच, पाँच पंजे पच्चीस और तीन और एक हो गया चार, चार का वर्ग होता है सोलह। ऐसे यहाँ पर देखिए ये हो गया एक्स स्क्वायर और ये छः में से एक गया पाँच, पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, ठीक है। अब हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे स्क्वायरिंग कर लेते हैं, यानी वर्ग कर लेते हैं। जब हम वर्ग करेंगे तो ये अंडर रूट आ जाएगा, पच्चीस से सोलह कितने होते हैं इकतालीस, और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस के पच्चीस। पक्षांतर कर लेंगे, इकतालीस माइनस के पच्चीस, तो एक्स स्क्वायर बराबर इकतालीस में से पच्चीस घटाएंगे तो आएगा सोलह, तो एक्स बराबर आ जाएगा प्लस माइनस के चार, ठीक है।
तो एक तो एक्स की वैल्यू आ गई, अब हमें क्या निकालना, पी आर निकालना। तो पी आर एक्स की जो वैल्यू है वो बिंदु क्या हो जाएगा हमारा ये चार कोमा छः या माइनस चार कोमा छः, दोनों में से कोई सा एक ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि प्लस माइनस आया है तो चार कोमा छः या माइनस के चार कोमा छः। अब हमें क्या निकालना है इसमें, हमें निकालनी है दूरी क्यू आर। तो लीजिए देखिए क्यू आर निकाल देते हैं, इसलिए क्यू आर, क्यू आर क्या है यहाँ से देखिए, पहले देखिए चार माइनस जीरो का स्क्वायर और छः माइनस वन का स्क्वायर, सोल्व कर लेते हैं इसको, कितना जाएगी, चार का वर्ग हो गया सोलह और ये पाँच बचा, पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, कितना आ गया ये अंडर रूट इकतालीस। वैसे ये तो हमने यहाँ भी सॉल्व कर ली थी देखिए, लेकिन फिर भी हमने जो है दिखा दी। क्यू आर पी क्यू, अच्छा जीरो, हमने क्यू आर निकाली है तो डिस्टेंस सेम, हाँ डिस्टेंस तो सेम ही आएगी क्योंकि दोनों इक्वल दे रखी हैं मात्रा, ठीक है। तो ये आगे क्यू आर और हमसे क्या पूछी और पी आर पूछी, तो देखिए पी आर भी निकाल देते हैं, पी आर भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी के सूत्र से, तो पी आर एक्स का कोऑर्डिनेट कितना है चार और ये कितना है पाँच का स्क्वायर और फिर छः माइनस ये प्लस हो जाएगा क्योंकि अपोजिट में प्लस हो जाता है। इसको सॉल्व करेंगे, चार में से गया पाँच, पाँच का वर्ग एक का वर्ग एक हो गया, छः तीन नौ, नौ नौ इक्यासी, यानी कि ये आ गया अंडर रूट बयासी मात्रा। तो यहाँ पर देखिए हमने ये भी निकाल दिया है क्यू आर और पी आर भी निकाल दिया है और एक्स की वैल्यू भी निकाल दी है, ठीक है। अब देखिए इस एक्सरसाइज का अंतिम क्वेश्चन, तो यहाँ पर देखिए हमने जो दूरियाँ निकाली हैं वो ये पॉइंट मान के निकाली हैं, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से अब आप चार छः के स्थान पे आप माइनस के चार छः निकाल के भी ये दोनों दूरियाँ निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप ये निकाल लेंगे, इनके आंसर अलग हो सकते हैं। तो आपको क्या करना है, चार छः की जगह आप क्या लगाना, माइनस चार और छः, ठीक है, आराम से इसको कर लेंगे। तो अंतिम क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन क्या है, एक्स वाई में ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु ये इतने से समदूरस्थ है। तो ये हमने अभी जो क्वेश्चन आपको कराया है ये उससे कुछ मिलता हुआ है, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन कराया हमने, मैं एक बार आपको सूरत दिखा दूं उसकी। देखिए ये वाला क्वेश्चन, तो यहाँ पे क्या था, ये दोनों बिंदु ए जो था वो इन दोनों से समदूरस्थ था, तो बिल्कुल सेम ऐसी वाला क्वेश्चन करना है। बस इसमें क्या है, हमें जैसे हमने यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकाली थी, इसमें एक्स की वैल्यू नहीं निकालनी, ऐसी हमें छोड़ देनी है। तो हमने इनके, आप देखिए इसी तरह से हम ये वाला क्वेश्चन करने वाले हैं। एक्स वाई में ऐसा संबंध याद कीजिए कि बिंदु ये बिंदु इतने से समदूरस्थ है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ, देखिए यहाँ पे बिंदु है, क्या है ये एक्स कोमा वाई, और ये जो बिंदु है वो इन दोनों बिंदुओं से समदूरस्थ है।
ये दो बिंदु हैं। पहला बिंदु है तीन कोमा छः और दूसरा बिंदु है माइनस तीन कोमा चार। इन दोनों बिंदुओं से ये वाला जो बिंदु है वो संदूरस्थ है, यानी कि समान दूरी पर है। तो इसे हमने मान लेते हैं इसको ए, इसको मान लेते हैं बी और इसे मान लेते हैं सी। ठीक है, यानी कि ए सी बराबर हमें दे रखा है बी सी। हम यहाँ लिख देंगे गिवन डेट दिया है, तो हमें क्या दे रखा है, A C is equal to B C. ठीक है, ये हमें दे रखा है। अब हमें संबंध निकालना, तो ए सी का मतलब दो बिंदुओं के बीच की दूरी, तो देखिए निकाल देते हैं। <coughs> तो इसे एक को मान लेंगे ये एक्स वन वाई वन और इसे मान लेंगे एक्स टू वाई टू। ठीक है, अब ये फॉर्मूला लगा देते हैं। देखिए यहाँ पे हम Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ठीक है, और बी सी में मैं डायरेक्ट लगा देता हूँ जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है। तो भुजों का अंतर यानी कि माइनस तीन और माइनस का का होल स्क्वायर और ये चार माइनस वाई का होल स्क्वायर। ठीक है, तो एक्स टू के स्थान पर क्या है, एक्स टू के स्थान पर है एक्स, एक्स वन के स्थान पर है तीन, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं इसमें, ऐसी कोई बात नहीं। वाई टू के स्थान पर है वाई और वाई वन के स्थान पर है छः। अब देखिए यहाँ पर दोनों में माइनस है तो माइनस हम पहले कॉमन ले लेते हैं। कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा तीन प्लस एक्स का होल स्क्वायर। माइनस चिन्ह कहाँ गया, माइनस चिन्ह गया नानी के घर, क्योंकि स्क्वायर के अंदर जो है जब हम माइनस कॉमन लेते हैं तो वो प्लस हो जाता है। ठीक है, इसलिए हम माइनस चिन्ह यहाँ पे गायब कर सकते हैं। इसको देखो हम थोड़ा बाई पहले लिख लेते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ऐसी कोई बात नहीं, ना भी लिखोगे तो आंसर तब भी मिल जाएगा, क्योंकि स्क्वायर के अंदर हम ऑर्डर चेंज कर सकते हैं। ठीक है, माइनस चिन्ह कॉमन लेके वो बाहर प्लस हो जाता है। अब देखिए हम दोनों पक्षों का वर्क करेंगे। वर्क करने पर वर्क करने पर क्या होगा, अंडर रूट हट जाएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे अंडर रूट हटा देंगे, दोनों पक्षों का क्या करा हमने, अंडर रूट। एक्स को हमने पहले लिख लिया, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। यहाँ y माइनस फोर का होल स्क्वायर। अब देखिए दोनों साइड में हम फॉर्मूला लगाएंगे, a प्लस बी का होल स्क्वायर और a माइनस बी का होल स्क्वायर। यहाँ लगाएंगे देखिए a का स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी थ्री का स्क्वायर माइनस के two A B, two into x into three, ये फॉर्मूला हो गया। बिल्कुल ऐसे यहाँ पर लगाएंगे, देखिए ए स्क्वायर यानी वाई का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी छः का स्क्वायर माइनस के टू अपनी तरफ से, ए के स्थान पर है वाई और बी के स्थान पर है छः। बिल्कुल ऐसे देखिए इधर फॉर्मूला लगाएंगे, एक्स स्क्वायर ए स्क्वायर यानी बी स्क्वायर प्लस के two A B, two into X into three. बिल्कुल ऐसे यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा, देखिए A square plus B square minus के टू ए बी, बीच में माइनस होता है तो माइनस आता है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे। हमने जैसा कि बताया था अपोजिट डायरेक्शन में यानी बराबर में एक जैसे वाले कट जाते हैं। तो देखो एक जैसे वाला एक तो ये है, एक ये कटा, और देखिए एक ये कटा, उड़ा दो, जो एक जैसे हैं दोनों साइड में कट जाते हैं, ठीक है। और कोई दिख रहा हो तो बताइए मुझे। तो तीन का स्क्वायर भी कट गया है, वाई स्क्वायर भी कट गया। अब जो बचे हैं उनको हम लिख लेते हैं। क्या बचा है जी, यहाँ बचा है माइनस का छः एक्स, और ये हो गया छः छः छत्तीस, छः का वर्ग होता है छत्तीस, और ये होता है छः दूनी बारह वाई, ठीक है। बिल्कुल ऐसे इसी प्रकार देखिए इधर दो तिया छः एक्स, बराबर में एक जैसे वाले कटते हैं, इस बात का ध्यान रखना। अपोजिट चिन्ह वाले एक ही डायरेक्शन में हो तो अपोजिट वाले कटते हैं, और बराबर में हो तो एक जैसे कट जाते हैं। दो चौक आठ, और देखिए अब इसको एक्स वाले सब हम एक साइड में ले जाते हैं, माइनस का छः एक्स माइनस का छः एक्स, और ये माइनस का बारह वाई माइनस इधर आकर प्लस हो जाएगा आठ वाई। संख्याएं सब इधर ले आते हैं, ये नंबर जो हम राइट हैंड साइड में ले गए और जो एक्स वाई है वो लेफ्ट हैंड साइड में ले गए, क्योंकि हमें रिलेशन निकालना। तो देखिए रिलेशन आने वाला है, relation is about to come. छः छः कितना हो गया बारह, माइनस के बारह एक्स, और देखिए बारह बाई आठ बाई अपोजिट चिन्ह है तो ये घट जाएगा, बारह में से आठ गए चार, और ये हो गया छत्तीस में से सोलह गए माइनस का बीस। अब देखिए माइनस चार से भाग दे रहे हैं हम इसको, तो माइनस चार से भाग देंगे तो ये हो जाएगा चार तिया बारह यानी तीन एक्स, प्लस क्यों हो गया क्योंकि माइनस चार से भाग दिया जा रहा है, यहाँ हो जाएगा वाई और चार पंजे बीस। तो ये चाहो तो आप लिख सकते हो, कभी सोचोगे कहाँ से आ गया तो यहाँ लिख दो क्या, माइनस चार से भाग देने पर, माइनस चार से भाग देने पर, ठीक है। वैसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, अंडरस्टूड है ये, लेकिन आप लिख सकते हो क्योंकि जब रीजन करते हैं फिर भूल जाते हैं कि ये कहाँ से आया। तो ये आ गया एक्स और वाई में संबंध। करेंगे नई प्रश्न वाली स्टार्ट, और उससे पहले देंगे आपको इस प्रश्न वाले का फुल बेसिक कंसेप्ट। तो इस प्रश्न वाली में जो फॉर्मूले यूज होने वाले हैं पहले उन पे हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए सबसे पहला फॉर्मूला आपके सामने है अंतर्विभाजन सूत्र। तो ये आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, ये अंतर्विभाजन का फॉर्मूला है।
X is equal to M one X two plus M two X one upon M one plus M two और y is equal to M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. इस फॉर्मूले को हम जो नीचे आपको दिखाई दे रहा है इस तरह भी ले सकते हैं। तो देखिए इसमें इसका डेरिवेशन अगर आप करना चाह रहे हैं, आपका मन है कि इसका डेरिवेशन भी करा जाए तो आप इसका डेरिवेशन भी कर सकते हैं और बहुत ही आसान है, जैसा कि आपको चित्र कॉर्नर में एक दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए ए बी क्या एक रेखाखंड है और पी एक बिंदु है जो इस रेखाखंड को एम वन और एम टू रेशियो में अनुपात में बांट रहा है। ठीक है, यानी कि चूंकि पी बिंदु जो है वो ए बी के अंदर की ओर है, इनके बीच में है, इसलिए हम इसे बोल रहे हैं अंतर्विभाजन। ठीक, तो यहाँ पे अगर ए के निर्देशांक एक्स वन वाई वन है तो इसका मतलब क्या होगा कि इसका जो भुज होगा वो एक्स वन होगा और इसकी जो कोटि होगी वो वाई वन होगी। इसी तरह से बिंदु पी एक्स कोमा वाई है तो इसका मतलब ये है कि इसका जो भुज है वो एक्स है और इसकी जो कोटि है वो वाई है। बिल्कुल इसी तरह से जो बिंदु बी है इसके जो निर्देशांक हैं वो एक्स टू वाई टू हैं, तो इसका मतलब ये है कि इसका जो भुज है वो है एक्स टू और इसकी जो कोटि है वो है वाई टू। ठीक है, अब जरा ध्यान देना, अब यहाँ पर जरा ध्यान देंगे कि त्रिभुज पी क्यू ए और बी सी पी जो है दो समरूप त्रिभुज है, यानी सिमिलर ट्रायंगल है। क्यों है सिमिलर? देखिए ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो गया, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री हो गया, ठीक है, और ये वाला इसके इक्वल हो गया कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल और ये 90 डिग्री होने की वजह से ये दोनों त्रिभुज जो हो गए वो समरूप हो गए। और जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो चैप्टर सिक्स में हमने पढ़ा है कि उनकी जो कॉरस्पॉन्डिंग साइड होती है यानी सम्मुख भुजाएं होती हैं वो समान अनुपात में होती हैं। तो समान अनुपात से मतलब है, देखिए यहाँ पर मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ आपको, आप इसे लैंग्वेज लिख के डिटेल में भी कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन समझा दे रहा हूँ जिससे आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ लिखेंगे चूंकि त्रिभुज पी ए क्यू ये समरूप का चिन्ह होता है, समरूप त्रिभुज पी बी सी, जब ये समरूप है तो इनका रेशियो सेम होगा। कैसे देखिए, P B upon P A is equal to क्या हुआ, कॉरस्पॉन्डिंग साइड। देखिए पहले त्रिभुज का कर्ण बटे दूसरे त्रिभुज का कर्ण, पहले त्रिभुज का आधार यानी कि पी सी बटा दूसरे त्रिभुज का आधार यानी ए क्यू। और इसी तरह से आगे देखिए हम बढ़ते हैं, पहले त्रिभुज का लंब यानी बी सी और दूसरे त्रिभुज का लंब, दूसरे लंब का लंब क्या है, पी क्यू। ठीक है, अब देखिए इसकी वैल्यू रख दीजिए और देखिए ये फॉर्मूला अभी निकल के आपके सामने आ जाएगा। तो पी वी के स्थान पे रखूंगा एम टू, और देखिए पी ए के स्थान पर रखेंगे M one. P C, P C देखिए कितना है, जरा ध्यान से देखेंगे, पी सी जो होगा वो होगा एक्स टू माइनस एक्स। आप चित्र से देखें जरा ध्यान से, एक्स टू माइनस एक्स कैसे, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, ओ से टी तक की दूरी एक्स है, ओ से एस तक की दूरी एक्स है, तो एक्स ओ टी में से ओ एस माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा एक्स माइनस के एक्स टू माइनस के एक्स, क्या आएगा एक्स टू माइनस के एक्स, ठीक है, ये हो जाएगा P C X two minus के एक्स। और ए क्यू कितना होगा, आप देखिए इसी तरह से ए क्यू यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है एक्स, ये कितनी है एक्स वन, तो एक्स में से एक्स वन माइनस कर देंगे, ठीक है, तो ये हो गई एक्स माइनस के एक्स वन, तो ए क्यू हो गया एक्स माइनस के एक्स वन। बिल्कुल इसी प्रकार से देखिए बी सी, चित्र में आपको दिख रहा होगा बी सी होगा वाई टू में से ये वाला वाई माइनस कर देंगे, यानी ये हो जाएगा Y two minus Y one, ठीक है। कैसे देखिए टोटल यहाँ से ए से बी से टी तक की दूरी जो है वो वाई टू है और पी से एस तक की दूरी वाई है, ये वाई है तो इतनी ये भी वाई हो गई। देखिए जब ये वाई हो गई तो टोटल वाई टू में से वाई माइनस कर देंगे, तो ये ऊपर वाली जो रह जाएगी यहाँ तक की रह जाएगी वाई टू माइनस के वाई, क्या रह जाएगी वाई टू माइनस के वाई, ठीक है। तो वाई टू माइनस वाई मैंने यहाँ लिख दिया, मैं ये वाई टू माइनस वाई, ठीक है। अब इसी प्रकार से देखिए यहाँ नीचे क्या लिखा पी क्यू, अब हमें पी क्यू निकालना, तो ये कितनी होगी टोटल है यहाँ से यहाँ तक कि बाई, ये कितनी है बाई वन, ये हो जाएगी वाई माइनस के वाई वन, ठीक है। अब देखिए इसमें दोनों अगर आपको पी वाला प्रूफ करना है तो इसके लिए इन दोनों को इक्वल कर लीजिए, ठीक। और अगर आपको इसी सेकंड वाला प्रूफ करना है, कौन सा वाला, सेकंड वाला, ये वाला, ये प्रूफ करना है तो इन दोनों को इक्वल कर लीजिए, इसे इसे ये वाला ये इक्वल कर लीजिए, रेड वाला जो दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये प्रूफ होके आ जाएगा। तो मैं देखिए एक आपको प्रूफ करके दिखा रहा हूँ, इसी तरह से आप दूसरा वाला भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पहला वाला मैं बराबर कर रहा हूँ, फर्स्ट और सेकंड बराबर कर रहा हूँ। फर्स्ट क्या देखिए, M two upon M one is equal to X two minus के एक्स अपॉन एक्स माइनस के एक्स वन। अब देखिए इनकी तिरछी गुणा करेंगे, तिरछी गुणा करेंगे तो क्या आएगा, एम टू एक्स माइनस के एम टू एक्स वन और इधर हो जाएगा M one X two minus के एम वन एक्स। अब चूंकि हमें x निकालना है, तो देखिए x निकालने के लिए यहाँ से और यहाँ से इसको लेफ्ट हैंड साइड में लिख लेते हैं, ये हो जाएगा M one X plus M two X, और इसको हम राइट हैंड साइड में ले आते हैं। राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा M one X two plus के एम टू एक्स वन। अब देखिए यहाँ से x कॉमन ले लेते हैं, जब हम x कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, M one plus M two, ठीक है। और यहाँ क्या बचा, यहाँ यही है M one X two plus के एम टू एक्स वन, और ये चीज़ देखिए अपॉन में पहुँच जाएगी। तो देखिए ये वाला फॉर्मूला आपके सामने निकल के आ जाएगा, यानी इसके बाद ये वाली लाइन लिखी जाएगी। ये फॉर्मूला यहाँ पे आपको प्रूफ हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, देखिए तो x इज इक्वल टू हो जाएगा ये पूरा वाला दिस अपॉन दिस, जगह कम है इसलिए मैं नहीं लिख रहा हूँ, तो ये पूरा यही वाली लाइन आ जाएगी इसके बाद, ठीक है। और इसी प्रकार से अगर आपको फर्स्ट और लास्ट वाला बराबर करेंगे तो ये वाला प्रूफ हो जाएगा, तो आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं। चलिए चलते हैं और आगे। जैसा कि आपको चित्र दिख रहा है, आप देखिए इसमें बाह्यतः विभाजन, तो बाह्यतः विभाजन क्या होता है पहले समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखिए चित्र आपके सामने दिख रहा है, ये जो बिंदु P है वो ए बी के अंदर की ओर है। अगर ये भी बिंदु P ए बी के बाहर की ओर यानी कि यहाँ पे आ जाए तो इसे हम कहेंगे बाह्यतः विभाजन। तो x आपके क्या आएंगे, x और y यहाँ हो जाएंगे, तो इसे हम कहेंगे बाह्यतः विभाजन। तो बाह्यतः विभाजन क्या होता है, बिल्कुल सेम है, अगर आप प्रूफ करना चाहें प्रूफ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे बस क्या आता है, प्लस की जगह माइनस आ जाता है। जो हमारा पहला फॉर्मूला वही फॉर्मूला है, बस यहाँ पे क्या हो गया, प्लस के स्थान पे क्या हो गया, माइनस हो गया, ठीक है। बिल्कुल सेम वही फॉर्मूला है बाह्यतः विभाजन के लिए, जो कि पहला है, जहाँ प्लस है वहाँ माइनस कर देना, और बिंदु P बीच में ना होके बाहर की ओर होगा। यहाँ पे देखिए एक और स्टेटमेंट है, तथ्य है, अगर ये बिंदु P जो है वो ए बी का मध्य बिंदु हो जाए, मध्य बिंदु का मतलब एम वन और एम टू आपस में बराबर हो जाए, तो फॉर्मूला ये बनेगा X one plus X two upon two Y one plus Y two upon two, ठीक है। अगर बिंदु P ए बी का मिड पॉइंट हो जाए तो क्या होगा, एम वन के स्थान पे आप एम वन बराबर क्या हो जाएगा, एम टू, जैसे ही आप रखोगे तो प्रूफ हो गया, ये आ जाएगा। ये फॉर्मूले के रूप में आपको ये याद रखना है। तो अब देखिए चलते हैं नेक्स्ट, और तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या, उस बिंदु के निर्देशांक, उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने और इतने को मिलाने वाले रेखाखंड को दो और तीन के अनुपात में विभाजित करता है। तो यहाँ पर देखिए एक रेखाखंड है ये, मान लीजिए एक बिंदु जो ए है इसके कोऑर्डिनेट हमें दे रखे हैं माइनस वन कोमा सेवन, और एक दूसरा बिंदु बी है इसके कोऑर्डिनेट हमें दे रखे हैं फोर कोमा माइनस के थ्री, ठीक है। और इस पे कोई बिंदु P है जिसके कोऑर्डिनेट हमने मान लिए कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई फॉर्मूले के साथ है, ठीक है। और ये जो बिंदु है इसको दो और तीन के अनुपात में बांटा है, यानी ये दो भाग है, ये तीन भाग है। तो ये जो पहला बिंदु है ये काम करेगा एक्स वन वाई वन का, और जो दूसरा पॉइंट है ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का, ठीक है। और ये हो गया हमारा एम वन और ये हो गया एम टू, ठीक है। अब हमें क्या निकालना, अंततः उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने को मिलाने वाले रेखाखंड को दो तीन के अनुपात में विभाजित करता है। तो सूत्र लगाएंगे हम, देखिए सूत्र क्या होता है फॉर्मूला, एक आप अलग भी लगा सकते हो फॉर्मूले को और एक एक तरह कंबाइन करके भी लगा सकते हो। ये formula M one X two plus M two X one upon M one plus M two, comma लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे फिर M one by two plus M two by one upon M one plus M two, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला हो गया। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करेंगे, वैल्यू रखेंगे इसके अंदर पी एक्स कोमा वाई, ये ऐसी रहेगा। अब इसको सॉल्व करते हैं। एम वन की जगह क्या है, देखिए यहाँ से चित्र में जो मैंने बताया एम वन की जगह है टू, तो मैंने टू रख दिया। एक्स वन कितना है, एक्स वन है माइनस वन, तो हमने माइनस वन, माइनस का हो तो ब्रैकेट में लिखो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और फिर प्लस का एम टू, एम टू है तीन, और एक्स वन, एक्स वन कितना है, एक्स वन है माइनस का M two X, M one X two, अच्छा ये एक्स टू था तो एक्स टू था यहाँ पे, एक्स टू है चार, तो इसको सही कर दीजिए, एक्स टू कितना है चार, तो एक्स टू की जगह लिखेंगे हम चार, ठीक है। अब यहाँ पे M two X one, X one है हमारे पास माइनस वन, ठीक है, कैलकुलेशन पे ध्यान दें। M one plus M two यानी कि दो प्लस तीन, आप इसको अलग अलग भी सॉल्व कर सकते हो और कंबाइन करके भी सॉल्व कर सकते हो, जैसे मैं कर रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए दूसरा क्या, एम वन बाई टू, तो एम वन की जगह दो, बाई टू की जगह है माइनस के तीन, माइनस हो तो ब्रैकेट में लिखें, plus M two, M two की जगह है तीन, बाई वन, बाई वन के स्थान पर है seven upon M one plus M two यानी कि दो प्लस तीन। अब इसको सॉल्व करेंगे, अब देखिए इसे सोल्व करते हैं तो क्या आएगा, दो चौक आठ और माइनस का तीन और दो तीन हो गए पाँच। इस तरह इसको सोल्व करेंगे, दो तिया छः माइनस सात तिया इक्कीस और दो तीन पाँच। और सोल्व करते हैं, आठ में से तीन गए बचे पाँच, यहाँ भी पौने फाइव, यहाँ इक्कीस में से छः गए पंद्रह बटे में पाँच। देखिए पाँच से पाँच कट जाएगा, ये पाँच से पाँच कट गया, यहाँ देखिए पाँच एकम पाँच और पाँच तिया पंद्रह, तो जो हमारा आंसर आया ये आया वन कोमा थ्री। कितना आया आंसर इसका, वन कोमा थ्री, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। चलिए अब देखते हैं question number two. Question number two देखिए स्क्रीन पे है, बिंदु चार कोमा माइनस एक और माइनस दो कोमा तीन को जोड़ने वाला रेखांश। जैसा कि देखिए आपको यहाँ नीचे दिख रहा होगा समत्रिभाजित। देखिए ये जो क्वेश्चन है यूपी बोर्ड 2020 में आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ लेना। बिंदु इतने इतने को जोड़ने वाला रेखाखंड को समत्रिभाजित, समत्रिभाजित का मतलब इसके तीन भाग हो रहे हैं। देखिए एक भाग ये ऐसे, तीन भाग कौन से हो गए, एक दो तीन। समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, क्योंकि समत्रिभाजित करने वाले कितने बिंदु हैं, दो बिंदु हैं, तो हम एक बिंदु को मान लेते हैं P1 और दूसरे बिंदु को मान लेते हैं P2। ठीक है, ये हमें निकाल लें। तो अब अगर हम P1 के निर्देशांक निकालेंगे तो M1 बराबर हो जाएगा, P1 के निर्देशांक निकालेंगे तो M1 बराबर हो जाएगा एक, क्योंकि ये एक भाग हो गया, और इधर के जो भाग हो जाएंगे वो हो जाएंगे दो, और M2 हो जाएगा, ये हो जाएगा दो। ठीक है, दो कंडीशन होंगी। और जब हम P2 के निर्देशांक निकालेंगे तो M1 बराबर हो जाएगा दो, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का भाग दो हो जाएंगे, और M2 बराबर हो जाएगा तो एक हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। और हम इसके हिसाब से इस क्वेश्चन को करेंगे। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लिख देता हूँ। तो इसी बात को आप देखिए करते हैं हम P1 के निर्देशांक, P1 के निर्देशांक तो कैसे निकालेंगे P1 के लिए, ये तो काम करेगा एक्स वन वाई वन का, फोर कोमा माइनस वन, ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन। ठीक है, और ये जो हो जाएगा दो कोमा माइनस का तीन, ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू। ठीक, और एम वन हो जाएगा, एम वन हो जाएगा दो और एम टू हो जाएगा एक, एम वन बराबर एक, और एम टू बराबर दो। ठीक है, अब हम इसको सॉल्व करते हैं। फॉर्मूला लगाएंगे, देखिए सूत्र, सूत्र क्या है, अभी जैसे हमने अभी बताया था X comma Y is equal to P की जगह हम यहाँ हो जाएगा पी वन। ठीक है, फॉर्मूला वही लगाएंगे, एक मैं डिटेल से बता रहा हूँ, दूसरा मैं शॉर्ट में निकाल के दिखा दूँ। तो ये हो जाएगा formula M one X two plus M two X one upon M one plus M two. इसी तरह से दूसरा formula M one X two की जगह वाई टू लगा देंगे बस, M two Y one upon M one plus M two. ठीक है, अब इसमें वैल्यू रख देते हैं। तो वैल्यू देखिए ऊपर से देख के रख दीजिए। एम वन के स्थान पर है, एम वन के स्थान पर है एक, और एक्स टू कितना है, एक्स टू हो जाएगा, एक्स टू है यहाँ पर माइनस दो, फिर एम टू रखेंगे, एम टू है यहाँ पे दो, एक्स वन रखेंगे, एक्स वन है यहाँ पे चार, upon M one plus M two यानी कि वन प्लस टू। ऐसे यहाँ पर रखेंगे, देखिए एम वन की वैल्यू है एक, बाई टू की वैल्यू है माइनस के तीन, माइनस हो तो उसको ब्रैकेट के अंदर लिखें तो ज़्यादा अच्छा लगता है, प्लस एम टू हो गया दो और वाई वन हो जाएगा माइनस का one upon M one plus M two यानी कि वन प्लस टू। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे हम, ये हो गया माइनस का दो और दो चौक आठ, यहाँ हो गया तीन और यहाँ हो जाएगा माइनस का तीन और प्लस का माइनस ये हो जाएगा माइनस का दो और ये तीन। ठीक, और हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आठ में से दो गए छः और छः को दो तीन से भाग दे देंगे। चलिए नेक्स्ट लाइन में करता हूँ, ये हो जाएगा माइनस का फाइव अपॉन थ्री। पॉइंट क्या हुआ, देखिए कट जाएगा तीन दो नहीं छः, तो पॉइंट हो गए दो कॉमा माइनस के फाइव अपॉन थ्री। ठीक है, अब देखिए जैसे मैंने ये बिंदु पी वन निकाला है बिल्कुल वैसे ही बिंदु अब निकालेंगे पी टू। तो मैं देखिए यहाँ पे आपको हिंट दे देता हूँ, बिंदु पी टू, पी टू के निर्देशांक, पी टू के निर्देशांक।
अब देखिए कैसे निकलेंगे पी टू के निर्देशांक। इसके निर्देशांक निकालने के लिए बस क्या हुआ, X one Y one X two Y two तो वही रहेंगे। यहाँ पे जो हो जाएगा एम वन के स्थान पर जाएगा कितना दो और एम टू बराबर हो जाएगा एक, इतना अंतर रहेगा, बाकी पूरे का पूरा ऐसे ही आपको उतारना है, ठीक है। तो आप चाहे खुद भी कर सकते हैं, फिर भी मैं इसके सॉल्यूशन को आपको नेक्स्ट पेज पे दिखा देता हूँ। तो ये क्वेश्चन नंबर टू का जो ये सेकंड पार्ट था, यहाँ पे मैंने ए मान लिया है, दूसरा बिंदु दिया है सिक्स कोमा माइनस सिक्स, इसको मैंने बी मान लिया है, ठीक है। अब क्या आ गया देखिए, जोड़ने वाला रेखाखंड पर बिंदु ये, अब इन दोनों को जब हम मिला रहे हैं तो इस पर कोई बिंदु है पी, वो कितना माइनस वन और छः, किस अनुपात में विभाजित करता है, किस अनुपात का मतलब हमसे पूछा है एम वन और एम टू, क्या निकालना हमने, एम वन और एम टू हमें निकालना, ठीक है। तो अंत्य विभाजन का सूत्र हमने अभी आपको बताया था पहले वाली वीडियो में, तो वो हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। तो अंत्य विभाजन सूत्र से लगाएंगे सूत्र, आप चाहे अंत्य विभाजन ना लिखें, सीधा लिख दें सूत्र पी, ये होता है x comma y is equal to, ये फॉर्मूला पूरा लगाएंगे, M one X two plus M two X one, M two X one, M one X two plus M two X one upon M one plus M two, comma लगा के है Y one M one Y two, बस यहाँ पे एक्स टू की जगह वाई टू लग जाएगा, M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, ये फॉर्मूला, ठीक है। अब देखिए इसी फॉर्मूले को एक तो अगर हमें निर्देशांक निकालने होते हैं तो हम पूरा लगाते हैं, लेकिन जब हमें एम वन या एम टू निकालना हो तो केवल एक से काम चल जाएगा। हम इसको शॉर्टकट में ऐसे निकाल सकते हैं, यानी कि जो कैपिटल एक्स बराबर हो जाएगा ये एम वन एक्स टू, क्योंकि एक ही फॉर्मूले से काम चल जाता है, M two X one upon M one plus M two. अब देखिए इनकी वैल्यू पुट कर देते हैं हम, एक्स की जगह क्या है, ये तो काम करेगा देखिए कैपिटल एक्स कैपिटल वाई का, और ये जो पॉइंट है ये काम करेगा एक्स वन वाई वन का, और ये जो दूसरा पॉइंट है वो काम करेगा एक्स टू वाई टू का, एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे इसको सॉल्व कर रहे हैं, कैपिटल एक्स के स्थान पर कितना है माइनस वन, तो कैपिटल एक्स के स्थान पर हमने रख दिया माइनस वन, एम वन कितना है ये हमें निकालना है, एक्स टू कितना है, एक्स टू देखिए चित्र से दे देखिए एक्स है छः, और एम टू कितना है, एम टू है हमारे पास निकालना हमें, एक्स वन कितना है, एक्स वन है माइनस के तीन, उसके बाद M one plus M two, नीचे एम वन प्लस। अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे और आंसर अब आ जाएगा। देखिए यहाँ M one plus M two तिरछी गुणा कर देंगे, minus one M one plus M two. अब देखिए यहाँ पे ये हो गया सिक्स एम वन और ये हो जाएगा माइनस के थ्री एम टू। ठीक है, अब देखिए यहाँ आ जाते हैं। अब हम इसको अंदर एंट्री करेंगे माइनस की, तो ये हो जाएगा माइनस का एम वन माइनस का एम टू और इधर हो जाएगा six M one minus six M two और थ्री एम टू। पक्षांतर कर लेंगे। देखिए एम वन वाला एक साइड में ले जाएंगे, इधर आके माइनस का हो गया सिक्स एम वन, ये माइनस है, इधर आके प्लस हो जाएगा एम टू माइनस के थ्री एम टू। अब देखिए माइनस का एम वन माइनस का सिक्स एम वन, ये हो जाएंगे माइनस का सेवन एम वन, और ये देखिए माइनस के टू एम टू में से एम टू घटा देंगे माइनस का टू एम टू। ठीक है, अब चूंकि हमें अनुपात निकालना है तो M one upon M two is equal to सात इधर पहुंच जाएगा, माइनस का दो बटे माइनस का सात। अभी देखिए माइनस माइनस जो है यहाँ पे क्या हो जाएंगे, दोनों प्लस हो जाएंगे। तो कितना अनुपात आ गया, ये आंसर हमारा हो गया, इसलिए ये आंसर आ गया एम वन अनुपात M two is equal to आ गया दो अनुपात सात। आंसर क्या हुआ, दो अनुपात सात, ये आंसर आ गया। ठीक है, तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप चलिए देखते हैं इसके बाद question number five. Question number five आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पहले इसको समझेंगे। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, वह अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए जो अभी क्वेश्चन किया था उसमें भी हमने अनुपात निकाला था और इसमें भी अनुपात निकालना है, यानी एम वन और एम टू निकालने हैं। देखिए जो बिंदु ए, ए हमें दे रखा वन कोमा माइनस फाइव और बी माइनस चार कोमा पाँच, बी ये है देखिए माइनस चार कोमा पाँच को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष, ये नोट करने वाली बात है, एक्स अक्ष से विभाजित होता है। मान लीजिए ये जो है ये एक्स अक्ष है और इससे यहाँ पे विभाजित होता है। अब यहाँ पर देखिए जो काम की बात है वो आपको नोट करने वाली है कि कोई भी लाइन अगर एक्स को काटती है तो वहाँ पर वाई की जो वैल्यू होती है वो जीरो होती है।
कोई भी लाइन एक्स अक्ष को काटती है तो y की जो वैल्यू होती है वो जीरो होती है। तो x वाला तो हमें मालूम नहीं क्या है, लेकिन इतना पता चल गया यहाँ पे कि जो y है वो कितना है, जीरो है। क्यों है जीरो? क्योंकि x अक्ष पर y का जो मान होता है वो जीरो होता है, यानी y की वैल्यू हमें मालूम चल चुकी है जीरो है। और हमें केवल x या y किसी एक ही वैल्यू की ज़रूरत थी। जैसा कि पहले क्वेश्चन में आपने देखा था, हमने केवल x के मान की जरूरत, x के मान से ही एम वन एम टू निकल गया था। इसी प्रकार आपके y के मान से ही एम वन एम टू निकल जाएगा। जो पहला कोऑर्डिनेट होगा ये काम करेगा एक्स वन वाई वन का, जैसा कि पहले क्वेश्चन में भी करा था, आपको ध्यान होगा। ये जो दूसरा पॉइंट है ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का, एक्स टू वाई टू का। और एम वन एम टू हमें निकालना, बस यहाँ पे एक लाइन लिखेंगे बढ़िया के मोटी मोटी लिखेंगे, चूंकि रेखाखंड रेखा खंड ए बी एक्स अक्ष को काटता है, किसे काटता है? एक्स अक्ष को काटता है, काटता है, तब y is equal to zero, ठीक है। Because segment A B cut on x axis, therefore y is equal to zero. तो हम इसे इस तरह लिखेंगे। अब देखिए y वाला कोऑर्डिनेट हम जानते हैं, फॉर्मूला होता है चूंकि, अब चूंकि y बराबर जीरो तो y वाला ही फॉर्मूला लगाएंगे। y is equal to होता है एम वन वाई टू। पहले x वाला फॉर्मूला लगाया था, पहले वाले में आप y वाला लगाते तब भी आंसर यही आता, ठीक है। x वाला हमने लगाया था तो भी आंसर यही आएगा। आपके y वाला क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि y का कोऑर्डिनेट हमें दे रखा है इसलिए लगा रहे हैं। अब यहाँ पर क्या आएगा, M two Y one upon M one plus M two. अब देखिए ये वैल्यू हमें मालूम हो चुकी है, अब वैल्यू रखिए, देखिए आंसर निकल के आने वाला है। Y की जगह क्या रखेंगे, जीरो। एम वन कितना है निकालना है, वाई टू कितना है, वाई टू है पाँच, बस वैल्यू रखनी है, आंसर आ रहा है। देखिए वाई वन कितना है, वाई वन है माइनस के पाँच, चिन्ह सहित रखना, माइनस हो तो ब्रैकेट लगा लो, थोड़ा बढ़िया लगता है। और देखिए M one plus M two, M one नीचे रहेगा, यहाँ पर एम टू, कैंची गुणा करेंगे, जीरो की मल्टीप्लाई होगी किससे, M one plus M two, इधर हो जाएगा ये फाइव एम वन और ये माइनस का five M two, M one Y two plus M two Y one. अच्छा, ये दोनों सेम टू सेम था। अच्छा देखिए, ये चूंकि जीरो है, जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो पूरा पूरा जीरो हो जाता है, ये आप जानते होंगे अच्छे से। Answer is about to come. ये माइनस में है, मैं इधर कर देता हूँ, आप देखिए माइनस वाला इधर आके प्लस हो जाएगा, five M two is equal to five M one. तो M one upon M two कितना हो जाएगा, M one upon M two. अब देखिए जब जीरो से इसकी पूरी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा। एम वन एम टू, आप देखिए यहाँ पे M one upon M two कितना हो जाएगा, फाइव अपॉन फाइव। अब देखिए फाइव से फाइव यहाँ पर हम काट देंगे, फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, तो कितना अनुपात आ गया, एम वन अनुपात M two is equal to one to one. तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो रेखाखंड है ए बी को बिल्कुल मध्य बिंदु में काटता है। एम वन बराबर एम टू का मतलब ये है कि रेखाखंड ए बी एक्स अक्ष को मध्य बिंदु पे काटता है, या, या ये कहें कि एक्स अक्ष रेखाखंड को मध्य बिंदु पे काटता है। ठीक है, तो इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी ज्ञात कीजिए। तो विभाजन बिंदु के निर्देशांक क्या हुए आप देखिए, ये अब इसके निर्देशांक हमें निकालने हैं, और जब हमें अनुपात मालूम हो गया तो हम निर्देशांक निकाल सकते हैं। ठीक है, अब कैसे निकालेंगे, चलिए नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। अब देखिए चूंकि हमसे निर्देशांक भी पूछे हैं तो हम इसमें एक काम और करेंगे, एक्स वाला फॉर्मूला और लगाएंगे। ठीक है, क्योंकि हमें इस पॉइंट के निर्देशांक निकालने, वाई तो मालूम है, एक्स और निकालना पड़ेगा। तो ये एक्स का फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे। तो एक्स का फॉर्मूला क्या है, एम वन एक्स टू। पहले नहीं लगा सकते थे स्टार्टिंग में इसे, क्योंकि स्टार्टिंग में लगाते तो हमें एम वन एम टू नहीं मालूम था, लेकिन अब लगा सकते हैं। ठीक है, चाहे चूंकि मिड पॉइंट है आप सीधा भी लगा सकते हैं, मिड पॉइंट है तो X one plus X two बटे दो से भी निकल जाएगा। ठीक है, लेकिन हमने ये लगा दिया, इससे भी आंसर ये आएगा। एम वन की जगह कितना, एक है, एक्स टू की जगह कितना है, एक्स टू की जगह है माइनस चार, और एम टू कितना, ये भी एक है, अभी निकाला देखिए ताज़ा ताज़ा ये वाला, और एक्स वन कितना है, एक्स वन है यहाँ पे एक, अपॉन में कितना आएगा वन प्लस वन। आप मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला भी यहाँ लगा सकते थे, उससे भी आंसर यही आएगा। ये हो जाएगा वन और ये हो गया टू, तो कितना आ गया ये माइनस का थ्री अपॉन टू एक्स बराबर। तो निर्देशांक क्या हो गए, विभाजन बिंदु के निर्देशांक, इसलिए विभाजन बिंदु के निर्देशांक तो विभाजन बिंदु के जो निर्देशांक हुए वो क्या हुए, भुज कोमा कोटि, यानी माइनस तीन पॉइंट टू कोमा ज़ीरो, यह इसका आंसर है। ठीक है, तो अब आप इधर वाला ये हटा सकते हैं। तो आंसर कितना आया, minus three upon two comma zero. ठीक है, और कहाँ पर काटता है, मिड पॉइंट पे, यानी रेखाखंड एक्स अक्ष जो है वो मिड पॉइंट के बिल्कुल बीच से होके जाता है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ए सिक्स आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यदि बिंदु वन कोमा टू और four comma by six comma six और थ्री कोमा फाइव इस क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज, देखिए यहाँ जो बनना है ये ध्यान देने वाली है, समांतर चतुर्भुज इंग्लिश में बोलते हैं इसको पैरेललोग्राम, के शीर्ष हो, वर्टेक्स हो, तो एक्स और वाई हमें निकालना। तो पैरेललोग्राम कुछ इस प्रकार का होता है। अब देखिए ये इसके वर्टेक्स दे रखे हैं, हमें एक्स और वाई निकालना। तो कई तरीके हैं इसको निकालने के, आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं, और जो मैं कराने वाला हूँ उसको कराऊंगा मैं देखिए डायगोनल की हेल्प से। तो हम क्या करेंगे, पहले इसके डायगोनल को लिखेंगे। तो इसके जो डायगोनल है वो क्या होंगे, अगर हम इस पॉइंट को यहाँ से ए को सी से मिला दें, एक डायगोनल तो इसका ये हो गया, और जो दूसरा डायगोनल होगा वो होगा बी को डी से मिला दें। तो देखिए मैंने बी को डी से मिला दिया, ये हो गया डायगोनल। ठीक है, और हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के जो डायगोनल होता है वो मिड पॉइंट पे काटता है। तो मिड पॉइंट कौन सा हो गया इसका, ये वाला ए बी सी डी, और मिड पॉइंट हो जाएगा इसका, इसे आप कुछ नाम दे दीजिए, ये हो जाएगा इसका पी। ठीक है, अब हम ये कोऑर्डिनेट निकालेंगे मिड पॉइंट के। एक बार तो निकालेंगे ए सी से और दूसरी बार निकालेंगे बी डी से। अब चूंकि मिड पॉइंट तो एक ही होगा, दोनों की कंपेयरिंग कर देंगे और हमें मिड पॉइंट निकल के यानी पी के कोऑर्डिनेट निकल के आ जाएंगे। और जैसे ही पी के कोऑर्डिनेट आएंगे तो इसका मतलब एक्स वाई निकल के आ जाएगा। तो देखते हैं, देखिए बी डी के मध्य बिंदु, डायगोनल का मतलब होता है विकर्ण, विकर्ण पहले ए सी निकाल लो, चलो विकर्ण ए सी के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु यानी mid point of diagonal A C. क्या फॉर्मूला, फॉर्मूला होता है X one plus X two upon two और Y one plus Y two upon two, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, तो mid point X one plus X two, ये तो काम करेगा एक्स वन वाई वन का, और ये काम करेगा एक्स टू वाई टू।
ठीक है, तो X one plus X two बटे दो, एक्स वन के स्थान पर है एक और एक्स टू के स्थान पर है एक्स अपॉन टू। इसी तरह से Y one plus Y two, Y one के स्थान पर है दो, वाई टू के स्थान पर है छः और बटे दो। इसको हल्का सा सोल्व करते हैं। देखिए इसको हल्का सा सोल्व करेंगे तो ये हो गया वन प्लस एक्स, इसको तो सोल्व कर ही नहीं सकते क्योंकि वन एक्स में नहीं जुड़ सकता। ये हो जाएगा दो और छः आठ, आठ को दो से भाग दे दो, कितना आ जाएगा चार, ये आ गया। ठीक है, ये तो हो गया विकर्ण ए सी के मध्य बिंदु। अब बिल्कुल सेम ऐसे निकाल दो विकर्ण बी डी के मध्य बिंदु, इसे मैं अलग कलर ले लेता हूँ। विकर्ण बी डी के मध्य बिंदु, यानी इंग्लिश में लिखना चाहो इंग्लिश में ले सकते हो, mid point of diagonal A C, यहाँ पे mid point of diagonal B D यानी विकर्ण बी डी के मध्य बिंदु। तो देखिए हमने चूंकि ऊपर फॉर्मूला लगा दिया तो अब आपको दोबारा फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कर सकते हैं। X one plus X two बटे दो यानी तीन प्लस चार या चार प्लस तीन, एक्स वाले जो कोऑर्डिनेट है उनको जोड़ के आधा कर दो और जो वाई वाले कोऑर्डिनेट है उनको जोड़ के आधा कर दो, वाई प्लस फाइव। अब देखिए इसको भी सोल्व करते हैं, ये हो जाएगा चार तीन सात, सात बटे दो, ये हो जाएगा बाई, और बाई में फाइव तो जुड़ेगा नहीं तो ऐसे ही रहेगा। अब देखिए नोट करने वाली बात ये है, अब देखिए विकर्ण एसी का जो मध्य बिंदु है वो भी पी है और जो विकर्ण एसी का मध्य बिंदु है वो भी पी है, यानी पी जो हुआ दोनों में कॉमन हुआ। कॉमन होने का मतलब ये है कि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट क्या है, एक जैसे हैं। जब एक जैसे हैं तो हम इनकी कंपेयरिंग करेंगे। ठीक है, कैसे कंपेयरिंग होगी देखिए, चूंकि बिंदु, ये लाइन हम लिख देंगे, चूंकि बिंदु one plus x two comma चार तथा ये वाला जो अभी निकाला हमने ताज़ा ताज़ा seven upon two y plus five upon two एक ही है, एक ही है, एक ही है। तब जब एक ही है तो क्या होगा भाई, जब एक ही है तो हम इनकी कंपेयरिंग करेंगे। कैसे करेंगे कंपेयरिंग? कंपेयरिंग हम करेंगे इनकी ऐसे, देखिए ये देखिए यहाँ पर आंसर वाला, यानी कि जो पहला पॉइंट है वो पहले के इक्वल कर दो, दूसरा दूसरे के इक्वल कर दो, यानी कि one plus x upon two is equal to हो जाएगा सेवन अपॉन टू, और दूसरा वाला क्या है फोर is equal to हो जाएगा y plus five upon two, y plus five upon. अब देखिए यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेंगे, तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि ये देखिए दो से दो ये कैंसिल होगा, अपॉन में अगर एक जैसा हो तो कट जाता है, ठीक है, एक जैसा हो अपॉन में तो क्या होता है, कट जाता है। तो कितना आया यहाँ पे देखिए one plus x is equal to seven, seven x is equal to हो जाएगा सेवन माइनस वन और x is equal to आ गया सिक्स। लीजिए एक आंसर तो हमारा ये आ चुका। दूसरा आंसर देखिए यहाँ से निकलेगा, तो दूसरा आंसर निकाल देता हूँ मैं यहाँ पे। दो की इधर गुणा करेंगे, दो चौक आठ, इधर हो जाएगा वाई प्लस फाइव, तो फाइव इधर आके माइनस हो जाएगा, यानी कि eight minus five is equal to y. तो वाई कितना आ गया, वाई इज इक्वल टू हो गया तीन। ये आंसर हो गया। तो x is equal to six आ गया, y is equal to three आ गया। तो मैं समझता हूँ क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। हमने मिड पॉइंट निकाले हैं दो प्रकार से। अब चूंकि मिड पॉइंट तो एक ही होता है, उनकी हमने कंपेयरिंग कर दी। और तो लीजिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन क्या है, पहले इसको हम ध्यान से पढ़ते हैं। बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, जहां ए बी एक वृत्त का व्यास है। देखिए चित्र आपको सामने दिखाई दे रहा होगा, ये क्या है, वृत्त का व्यास है। तो यहाँ पे जो वृत्त है, ये देखिए एक वृत्त है और यहाँ पे ए बी क्या है, वृत्त का व्यास है। तो यहाँ से देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा जो मैंने लाइन ड्रा की है, ये क्या है, वृत्त का व्यास है। और इसका जो है पॉइंट मैं मान लेता हूँ, ये पॉइंट ले लेते हैं इसको ए, और ये हमें दिया हुआ है कितना है ए, अच्छा ए हमें निकालना, ए एक के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, इसके निर्देशांक हमें निकालने हैं। तो थोड़ी देर के लिए हम इसे मान लेते हैं एक्स वन और वाई वन, यानी कि जो हमें निकालने हैं उसको हमने क्या मान लिया थोड़ी देर के लिए एक्स वन और वाई वन मान लिया, ठीक है। दूसरा बी हमें दे रखा है, बी हमें कितना दिया हुआ, बी दे रखा है, बी के निर्देशांक वन कोमा फोर है, ये हमें दे रखे हैं वन कोमा फोर। ए बी इसका व्यास है, ये इसका केंद्र है। केंद्र क्या होता है, बिल्कुल व्यास का मिड पॉइंट होता है। केंद्र जो होता है वो व्यास का क्या होता है, मिड पॉइंट। ये हमने मान लिया पी, और ये हमें दे रखा है दो कोमा माइनस के तीन। तो ए के निर्देशांक हमसे पूछेंगे, तो इसके लिए हम देखिए मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला लगाएंगे। ये एक्स वन वाई वन है, ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का, और ये काम करेगा कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई का। तो यहाँ पे हम देखिए मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो मिड पॉइंट का फॉर्मूला होता है मध्य बिंदु के निर्देशांक, यानी कि व्यास ए बी के मध्य बिंदु के निर्देशांक, व्यास ए बी के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु।
अब देखिए मध्य बिंदु के निर्देशांक का फॉर्मूला है पी एक्स कॉमा वाई, ये फॉर्मूला होता है। X one plus x two upon two comma y one plus y two upon two, ये फॉर्मूला है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कैपिटल एक्स के स्थान पे हमें दे रखा है, कैपिटल एक्स के स्थान पे हमें दे रखा है दो और वाई के स्थान पर दे रखा है माइनस के तीन, ठीक। अब लेफ्ट इधर लगाएंगे, देखिए एक्स वन ऐसे रहेगा, एक्स टू कितना है, एक्स टू है वन अपॉन टू। इसी प्रकार से वाई वन कितना है, वाई वन ऐसे ही रहेगा क्योंकि वाई वन हमें निकालना है, वाई टू है यहाँ पे चार और अपॉन में टू, ठीक। अब हम इनकी कंपेयरिंग कर देते हैं, तुलना कर देते हैं। तो तुलना करेंगे तो दो बराबर हो जाएगा इसके और माइनस तीन बराबर हो जाएगा इसके, यानी कि टू इज इक्वल टू हो गया x one plus one point two. अब देखिए कैंची गुणा कर देते हैं इधर, two multiply two is equal to x one plus one, तो दो दूनी चार, इधर आके माइनस वन, तो एक्स वन कितना आ गया यहाँ से, एक्स वन हो जाएगा चार में से एक गए तीन, ठीक। अब इसी तरह से दूसरा वाला देखिए निकाल लेते हैं। तो दूसरा है यहाँ पे ये हो जाएगा माइनस के three is equal to y one plus four point two, cross multiply करेंगे, देखिए जैसा अभी हमने की थी, तो तीन दूनी हो जाएगा यहाँ पे छः, वाई वन प्लस फोर, तो वाई वन कितना हो जाएगा, इधर आके ये माइनस हो जाएगा, तो ये हो गया y one is equal to minus के टेन, ठीक है। तो ए के निर्देशांक कितना हो गया, हमसे क्या पूछे थे, ए के निर्देशांक, इसलिए ए के निर्देशांक, ए के निर्देशांक, तो ए के निर्देशांक हो गए। पहले एक्स वाला पॉइंट लिखेंगे तीन कोमा माइनस के दस, ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। मैं समझता हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन आपको समझ में आ गया होगा। आप चलिए देखते हैं question number eight. Question number eight आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन क्या है पूरा, पहले इसको हम देखिए समझते हैं। क्वेश्चन है ए और बी के निर्देशांक क्रमशः ये हैं, तो देखिए ए के निर्देशांक मैंने ये लिख दिया और बी के ये लिख दिया। तो बिंदु पी के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। बिंदु पी यानी यहाँ पे कोई पॉइंट पी है इसके बीच में, उसके निर्देशांक हमें निकालने हैं ताकि ए पी तीन बटे सात ए बी हो, यानी ए पी कितना है तीन बटे सात ए बी। तो यहाँ पर देखिए पी के निर्देशांक निकालने के लिए हमें एम वन और एम टू चाहिए, जो अभी हमें मालूम नहीं है। एम वन और एम टू चाहिए। तो यहाँ पे ए पी का मतलब देखिए ए पी तो हमें मालूम है, यानी एम वन तो मालूम है। एम वन कितना है? तीन बटे सात ए बी, लेकिन क्लियर नहीं मालूम है। तो हम पहले देखिए ए पी यहाँ पे मालूम है, तो इस ए पी बराबर है तीन बटे सात ए बी। यहाँ से मैं निकालूंगा पी बी। तो पी बी कैसे निकलेगा? पी बी जो निकालेंगे वो अगर मैं ए बी में से ए पी को माइनस कर दूँ तो वो किसके बराबर होगा? पी बी के बराबर होगा। ए बी ऐसी रहेगा, ए पी देखिए हमें ये दे रखा, ए पी की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे तीन बटे सात ए बी। ये ध्यान समझने वाली बात है। अब देखिए इसका सात एलसीएम ले लें हम, सात एलसीएम लेंगे तो कैची गुणा ये सेवन ए बी हो जाएगा माइनस के थ्री ए बी। कितना हो गया ये? सात में से तीन गए चार, चार बटे सात ए बी। ठीक है, अब देखिए हमें अनुपात निकलने वाला है। अनुपात कैसे निकलेगा? इनको डिवाइड करके, तो A P upon P B, इसलिए अनुपात का मतलब होता है डिवाइड करना, A P upon P B. कैसे डिवाइड करेंगे? ए पी की जगह रखेंगे तीन बटे सात ए बी, तीन बटे सात ए बी, और पी बी ये क्या रखेंगे? चार बटे सात ए बी। अब जरा ध्यान से समझेंगे, यहाँ समझने वाली बात है। तो समझने वाली बात क्या है, देखिए ए बी से यहाँ पर ए बी कट जाएगा, सात से सात कट जाएगा, क्या बचेगा? यहाँ बचेगा ऊपर तीन और नीचे बचेगा चार। तो ये हो गया एम वन और M two, M one upon M two, यानी एम वन हो गया तीन और एम टू हो गया चार। ठीक है, तो देखिए हमें एम वन एम टू मालूम चल चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, जो पहला पॉइंट है इसे कहेंगे एक्स वन बाई वन, और जो दूसरा पॉइंट है इसको कहेंगे एक्स टू बाई टू, ये एक्स बाई है ही, और एम वन हमने बिल्कुल अभी निकाला ताज़ा ताज़ा, कितना निकाला है एम वन? तीन, और एम टू भी निकाल चुके हैं, बिल्कुल ताज़ा ताज़ा निकाला, देखिए यह है चार। बस अब फॉर्मूला लगाएंगे और आंसर आ जाएगा। तो विभाजन सूत्र से, यानी सेक्शन फॉर्मूले से, तो हम यहाँ पर लिखेंगे विभाजन सूत्र से, विभाजन सूत्र से, इसे सेक्शन फॉर्मूला बोलते हैं अंग्रेजी में। तो विभाजन सूत्र क्या होता है, आप अलग अलग लगाना चाहें अलग अलग लगा दें, और एक साथ लगाना चाहें तो एक साथ भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो फॉर्मूला है P X comma Y is equal to, पूरा फॉर्मूला लिखूंगा देखिए, M one X two plus M two X one upon M one plus M two. बिल्कुल इसी प्रकार से देखिए दूसरा लगाएंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, M one Y two plus M two Y one, बिल्कुल सेम है, बस एक्स के स्थान पे वाई लिख देना।
M one plus M. अब देखिए वैल्यू पुट कर देते हैं, सारी वैल्यू हम निकाल चुके हैं रेड कलर में, और यहाँ से देखिए आपका आंसर आ जाना आने वाला। एम वन की जगह क्या रखेंगे, तीन, एक्स टू की जगह क्या रखेंगे, एक्स टू की जगह रखेंगे माइनस के एक्स टू है दो। वैल्यू ध्यान से रखें, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। एम टू है चार, वरना आंसर नहीं मिलेगा। एक्स वन है माइनस के दो, अपॉन में कितना आएगा, तीन प्लस चार। बिल्कुल ऐसे ही इसे सोल्व करेंगे। एम वन है तीन, बाई टू है माइनस के चार, माइनस वाले ब्रैकेट में लिखेंगे, प्लस एम टू है चार, बाई वन है माइनस दो, upon M one plus M two, three plus four, तीन दूनी छः, दो चौक आठ अपॉन सात, चार तिया बारह, चार दूनी आठ बटे सात। तो our answer is about to come. Answer हमारा देखिए आने वाला है छः आठ, यानी कि बचेगा माइनस का दो बटे सात, बारह आठ कितने होते हैं बीस, ये जगह बीस बटे सात। I think this is answer. तो आंसर हमारा क्या हुआ, पॉइंट हमारे पी कितने हो गए, दो बटे सात और माइनस के बीस बटे सात, ये इसका आंसर हो गया, माइनस दो बटे सात और माइनस के बीस बटे सात। तो आंसर भी बिल्कुल ठीक आ रहा है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन क्या, पहले इसको ध्यान से देखेंगे। बिंदु ए माइनस दो कोमा दो, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है, और बिंदु बी है दो कोमा आठ, ठीक है। जोड़ने वाला रेखांड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करता है। देखिए हमने जो क्वेश्चन नंबर दो कराया था उसमें तीन भागों में बांट रहा था, और इसमें कितना बांट रहा है, चार भागों में। तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर दो की तरह है ये, ठीक है। आप इसको खुद भी कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके खुद करो और बाद में आंसर को मिलाओ। लेकिन अगर क्वेश्चन नंबर दो आपकी समझ में नहीं आया है तो इस क्वेश्चन को करने के बाद आप क्वेश्चन नंबर दो खुद कर लोगे, ठीक है। तो चार बराबर भाग, तो आपको चित्र में ये ए भी दिखाई दे रहा है, तो पहले हम इसके चार बराबर भाग करते हैं। मान लीजिए एक भाग ये हो गया और दूसरा भाग ये हो गया और तीसरा भाग ये। देखिए चार भाग कौन से हुए, यहाँ से देखिए एक तो हो गया ये ए पी वन, एक भाग हो गया, फिर एक इसे मान लिया मैंने पी टू, यानी पी वन पी टू दूसरा भाग, इसे मान लिया पी थ्री, और पी टू पी थ्री हो गया तीसरा भाग, चौथा भाग है पी थ्री बी। चार भाग कौन से हुए, एक दो, तीन और ये चार भाग। तो इसके कितने भाग हो गए? ये चार भाग हो गए, ठीक है। अब हमें जो है P one, P two, P three के निर्देशांक निकालने हैं। जब हम पी वन निकालेंगे, ठीक है, पी वन, तो एम वन हो जाएगा एक, एम वन कितना हो जाएगा एक, तो यहाँ पर देखिए, और एम टू कितना हो जाएगा यहाँ पे एक दो तीन, तो तीन भाग होंगे इधर से, यहाँ से देखिए बी से, यहाँ से यहाँ तक का एक भाग, ये यहाँ से पी थ्री से पी फोर का एक भाग, यानी तीन भाग हो गए। तो यहाँ पर लिखेंगे पी वन के लिए, पी वन के लिए जब हम पी वन के लिए लेंगे तो देखिए एम वन कितना होगा, एम वन तो हो जाएगा एक, चूँकि चार बराबर भाग है तो एक भाग हो गया, चूँकि ये अनुपात होता है इसलिए हम इसे एक लिख रहे हैं। और एम टू जो हो जाएगा वो कितने भाग है, देखिए यहाँ से एक दो तीन, एम टू हो जाएगा तीन, ठीक है। बिल्कुल इसी प्रकार से पी टू के लिए निकालेंगे, तो पी टू के लिए क्या लिखेंगे, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे पी टू के लिए, तो भाई जब पी टू के लिए लोगे तो एम वन कितना हो जाएगा, एम वन हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक का, देखिए एक दो, और एम टू कितना हो जाएगा, एम टू भी दो। बिल्कुल इसी प्रकार हम पी थ्री के लिए निकालेंगे, तो पी थ्री के जब लिए निकालोगे तो एम वन हो जाएगा तीन और एम टू हो जाएगा एक, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ पी थ्री के लिए, पी थ्री के लिए, तो पी थ्री के लिए एम वन हो जाएगा तीन और एम टू हो जाएगा एक, ठीक। तो मैं यहाँ पे एक पी वन के निर्देशांक निकाल कर दिखा रहा हूँ, बिल्कुल इसी प्रकार आप पी टू के निकालेंगे और पी थ्री के निकालेंगे। तो एम पी वन के जो निर्देशांक निकाल रहा हूँ इसको आप ध्यान से समझ लें, बिल्कुल इसी प्रकार से आप करेंगे। तो ये जो काम करेगा वो एक्स वन वाई वन का काम करेगा, और ये जो बिंदु है ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का। ये चेंज नहीं होंगे, ये यही रहेंगे, बस M one M two change होते चले जाएंगे। तो पी वन के लिए विभाजन सूत्र से फॉर्मूला क्या, पहले पूरा फॉर्मूला लिखेंगे। फॉर्मूला है, अब चूंकि तीन पॉइंट हैं इसमें तो इसलिए हम इसे पी वन लिखेंगे, ठीक है। P one X comma Y is equal to M one X two M two X one upon M one plus M two, इस तरह ब्रैकेट में बंद करेंगे। दूसरा आएगा एम वन, अब यहाँ पे क्या करना है, हमें पूरा बिल्कुल इसी कॉपी पेस्ट कर देना है, बस एक्स टू की जगह वाई टू कर देंगे। तो फॉर्मूला तो मैं समझता हूँ आपको याद हो गया होगा, नहीं हुआ है तो कर लें याद, क्योंकि बिना फॉर्मूले काम नहीं चलने वाला।
अब देखिए यहाँ पे हम इनकी वैल्यू पुट कर देते हैं। तो वैल्यू पुट करेंगे तो देखिए एम वन की जगह क्या रखेंगे, एम वन की जगह क्योंकि पी वन के लिए ले रहे हैं तो एम वन की जगह रखेंगे एक, एक्स टू कितना है, एक्स टू है दो, एम टू कितना है, एम टू है, एम टू है, एम टू है तीन, एक्स वन है माइनस दो। आपको ऊपर से देख के लिखना है, माइनस का हो तो ब्रैकेट में लगा लें तो ज़्यादा बढ़िया लगता है, एक प्लस तीन। जब इसके तीन भाग थे तो दो निर्देशांक थे, अब चार भाग हुए हैं तो बीच में तीन निर्देशांक होंगे। एम वन है एक, बाई टू है आठ, एम टू है तीन, बाई वन है दो। देखिए जैसे ये सोल्व हो रहा बिल्कुल सेम वैसे ही आप पी टू और पी थ्री करेंगे, इसलिए इसको आप अच्छे से देख लें क्योंकि वो आपको खुद करना है। तो दो तीन दूनी छः, ये कितना हो जाएगा, दो माइनस के छः बटे चार। इसी तरह ये देखिए एक अट्ठे आठ और दो तिया छः बटे चार। अब देखिए इसको थोड़ा और सोल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा माइनस छः, ये बचेगा माइनस के चार बटे चार, माइनस के चार बटा चार, ये कितना बता, आठ छः हो गए चौदह, चौदह बटे चार। अब इसको देखिए काट लेते हैं, काटेंगे इसको हम तो यहाँ पर देखिए चार से चार कैंसिल हो गया तो एक बचेगा, यहाँ दो से काटेंगे, दो दूनी चार और दो सत्ते चौदह, तो यहाँ पे क्या बचा, तो आंसर हमारा आया ये वाला आंसर हुआ माइनस एक और सात बटे दो, ये आंसर। ये कौन से निर्देशांक निकले हैं, ये निकले हैं हमारे पी वन के, ठीक है। तो पी वन के निर्देशांक हो गए माइनस एक कोमा सात बटे दो। बिल्कुल ऐसे ही निकालेंगे पी टू के निर्देशांक, बिल्कुल इसी प्रकार निकालेंगे पी थ्री के निर्देशांक, ठीक है। मैं इनके निर्देशांक निकाल के आपको दिखा देता हूँ, आप इसको खुद करना है और आंसर को मिला लेना। तो यहाँ पर देखिए चित्र में जैसा कि आपको दिख रहा है पी टू और पी थ्री मैंने निकाल दिया, आपने कर लिया होगा मुझे उम्मीद है, क्वेश्चन समझ में आ गया। तो पी टू के लिए देखिए पी एम वन भी टू होगा, एम टू भी टू होगा। आप देखिए दोनों स्टेप सेम होते हैं तो ये मिड पॉइंट हो जाता है। तो आप यहाँ पे मिड पॉइंट का फॉर्मूला ला के भी कर सकते थे, लेकिन चूंकि एक रूपता बनी रहे इसलिए मैंने उसी फॉर्मूले से किया है। आंसर आया जीरो कॉमा फाइव। बिल्कुल इसी प्रकार से पी थ्री के लिए एम वन बराबर थ्री है और एम टू बराबर एक है। तो यहाँ भी देखिए विभाजन का सूत्र लगाया और आंसर आया one comma thirteen upon two. ये पूरा कंप्लीट क्वेश्चन हो चुका। अब हम करेंगे अंतिम क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। तो इस क्वेश्चन को पहले पूरा अच्छे से पढ़ना है और फिर उसका सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन क्या, पहले देखिए क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या निकालना हमें? समचतुर्भुज का क्षेत्रफल जिसके शीर्ष ये है। तो देखिए यहाँ पे संकेत दिया हुआ है, हालांकि ऐसा आपके एग्जाम में दिया हो ये जरूरी नहीं है। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो विकर्णों का गुणनफल, यानी कि हमें पहले इस समचतुर्भुज के विकर्ण निकालने पड़ेंगे, उसके बाद ये वाला फॉर्मूला लगा के आंसर आ जाएगा। तो पहले हम देखिए समचतुर्भुज आपके सामने बना देते हैं। समचतुर्भुज किसे कहते हैं? ऐसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर हों। तो कुछ देखिए इस टाइप का समचतुर्भुज होगा, ठीक है। तो इस तरह का समचतुर्भुज होगा। ये समचतुर्भुज आपके सामने आ गया। अब इसके कोऑर्डिनेट मान लेते हैं। कोऑर्डिनेट देखिए ये ए, हमने इसको ए मान लिया और ए है कितना है यहाँ पे तीन कोमा जीरो। आप अपने हिसाब से इसको आगे पीछे कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आप भी ए इसे माने। बी है चार कोमा पाँच और एक यहाँ पर C minus one comma four और डी है माइनस दो कोमा माइनस एक, ठीक है। अब ये करना हमें इसका क्षेत्रफल निकालना, तो क्षेत्रफल निकालने के लिए इसके विकर्ण निकालेंगे। तो विकर्ण देखिए कौन कौन से, तो यहाँ पर दो विकर्ण है, कौन सा? एक तो विकर्ण है ये वाला बी डी, दूसरा विकर्ण कौन सा है? दूसरा विकर्ण है यहाँ से ए सी। तो हमें बी डी और ए सी निकालने हैं। फिर क्या होगा, ये फॉर्मूला है समचतुर्भुज क्षेत्रफल एक बटे दो विकर्णों का गुणनफल। तो अब हम इसमें जो है डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज करेंगे, ठीक है। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या है, देखिए वो आपको पता ही है, मैं एक बार लिख देता हूँ। विकर्ण ए सी की लंबाई, तो हम सबसे पहले निकालेंगे विकर्ण, इसे इंग्लिश में डायगोनल बोलते हैं, लेंथ ऑफ डायगोनल ए सी, विकर्ण ए सी की लंबाई, ठीक है। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस फॉर्मूला होता है X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पर ये काम करेगा एक्स वन वाई वन का और ये काम करेगा एक्स टू वाई टू, ठीक है। एक डिस्टेंस हम डिटेल से निकाल लेंगे और उसके बाद जो दूसरी होगी वो हम जो है आराम से निकाल लेंगे, डायरेक्ट निकाल देंगे। अब देखिए यहाँ पे X two minus X one, X two के स्थान पर है यहाँ पे माइनस वन और एक्स वन के स्थान पर है तीन, होल स्क्वायर। बिल्कुल इसी प्रकार वाई टू, वाई टू है यहाँ पे चार और वाई वन है यहाँ पे जीरो। और देखिए यहाँ पे हमने इसको सोल्व करते हैं, ये हो जाएगा माइनस के चार का स्क्वायर और ये हो गया चार का स्क्वायर। ये सॉल्व करेंगे, चार का वर्ग हो गया सोलह, ये हो गया सोलह और सोलह सोलह कितना हो गया बत्तीस। तो यहाँ पर देखिए ये आ गया है ए सी। बिल्कुल इसी प्रकार से हम निकालेंगे बी डी। तो मैं इसको मैं के लिए कलर दूसरा ले लेता हूँ जिससे दिक्कत ना पड़े, ठीक है ना। विकर्ण बी डी, तो बी डी हम निकालेंगे इसको, इसको हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं बी डी को। देखिए शॉर्ट में दिस माइनस दिस, यानी कि इसमें जो भुज है उनका डिफरेंस लेते हैं। तो हमने बताया था कि अपोजिट चिन्ह है तो वो प्लस हो जाएंगे और सेम चिन्ह है तो माइनस हो जाएंगे। तो भुजों का अंतर, तो भुजों का अंतर ले लीजिए। देखिए चार और दो, तो चार दो अपोजिट चिन्ह है तो प्लस हो जाएंगे, यानी चार प्लस दो हो जाएगा। भुजों के अंतर का स्क्वायर प्लस कोटियों के अंतर का स्क्वायर, दिस माइनस दिस, ये करेंगे तो ये भी देखिए विपरीत चिन्ह है तो प्लस कर देंगे। ये हम पहले भी बता चुके हैं कि अगर एक जैसा चिन्ह हो तो प्लस कर देते हैं और अपोजिट चिन्ह हो तो एक जैसा चिन्ह हो तो माइनस करते हैं, अपोजिट चिन्ह होता है तो प्लस करते हैं। तो चार दो हो गया छः, छः छः छत्तीस आ गया, पाँच और एक छः, ये भी छत्तीस हो गया, और छत्तीस और छत्तीस हो जाएंगे बहत्तर, यानी सेवेंटी टू। अब देखिए ये फॉर्मूला है एक बटे दो विकर्णों का गुणनफल। तो अब मैं फॉर्मूला लगा देता हूँ यहाँ पे, इसके लिए मैं दूसरा कलर ले लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये हो गया नीला, लाइन खींच देता हूँ। इसलिए समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, सम चतुर्भुज, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल फॉर्मूला क्या है, देखिए ऊपर लिखा हुआ एक बटे दो गुणा विकर्णों का गुणनफल, ये फॉर्मूला है। तो ये फॉर्मूला आप याद रखें क्योंकि एग्जाम में नहीं किया होगा, विकर्णों का गुणनफल, गुणनफल। तो देखिए हम विकर्ण निकाल चुके हैं, एक बटे दो, पहला विकर्ण हमने निकाला है रूट बत्तीस दूसरा विकर्ण निकाला हमने रूट बहत्तर, ठीक है। अब इनकी गुणा करेंगे, तो गुणा करने से अच्छा है इनके टुकड़े कर लें, ठीक है, क्योंकि गुणा करने में लंबा पड़ जाएगा। तो टुकड़े करेंगे देखिए बत्तीस के, तो बत्तीस के टुकड़े क्या होंगे, ये हो जाएंगे दो और दो चौक आठ चौक बत्तीस, दो चौक आठ चौक बत्तीस, ठीक है। बिल्कुल इसी प्रकार से देखिए रूट में अलग अलग हो तो पूरे सबको मिला के एक ही रूट में लिख सकते हैं। तो इसे मैं इसी रूट में लिख लेता हूँ। बहत्तर को भी देखिए, बहत्तर के टुकड़े क्या होंगे, ये हो जाएंगे दो गुणा छः, दो छंग बारह, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, ये हो जाएंगे देखिए, ठीक है। टुकड़े कर लिए हमने, देखिए बहत्तर, दो छंग बारह, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर। अब ऐसे क्यों करें हमने, जिससे जोड़ा बन जाए। देखिए इसका एक जोड़ा बन गया, एक छः का बन गया, एक दो का बन गया। तो अब इसका आंसर देखिए आने वाला, तो एक तो देखिए चार में चार बाहर आ जाएगा, दूसरा एक देखिए दो बाहर आ गया, तीसरा एक छः बाहर आ गया। जोड़े में से एक एक बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि plus x three upon three y one plus y two plus y three y three upon three. अब केंद्रक क्या होता है देखिए हमें ये भी पता होना चाहिए। तो आपको बता दें त्रिभुज के शीर्ष से सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु को अगर हम मिला दें ऐसे, और ऐसे ही इस वाले शीर्ष से इसके मध्य बिंदु को मिला दें, तो इन्हें हम बोलते हैं माध्यिकाएं। क्या बोलते हैं इनको? माध्यिकाएं। माध्यिकाएं जिस पॉइंट पर काटती हैं उसे हम बोलते हैं केंद्रक। तो केंद्रक क्या होता है? माध्यिकाओं का कटान बिंदु केंद्रक कहलाता है। और हमें इसके निर्देशांक निकालने हैं तो ये फॉर्मूला हमारा, ठीक है। अब एक है त्रिभुज का क्षेत्रफल। अगर देखिए हमें किसी त्रिभुज के शीर्ष दे दी जाए, कैसे दे दी जाए, जैसे देखिए A x one y one, B x two y two, C x three y three, तो हम उस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल हमने इससे पहले भी निकाल चुके हैं, लेकिन हम पहले जो निकालते थे क्षेत्रफल वो हम निकालते थे भुजाओं की सहायता से। अगर हमें भुजाएं ना देके शीर्ष दिए जाएं तो हम इस वाले फॉर्मूले की सहायता से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल भी निकाल सकते हैं। और यहाँ हम इसको प्रूफ रखे भी दिखाएंगे। यहाँ पर देखिए, उसके बाद है संरेख। संरेख का प्रतिबिंब। संरेख का मतलब यह है कि अगर तीन लाइनें एक ही पॉइंट में हो तो उसे हम संरेख कहते हैं। तो संरेख के लिए मैं अभी आपको बताऊंगा। तो संरेख का प्रतिबंध ये होता है x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two is equal to zero. तो अगर दिए गए तीन बिंदु संरेख हैं तो उससे बने त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो जीरो होता है, ठीक है, इसलिए ये प्रतिबंध निकल के आ जाता है। तो यहाँ मैं इसको एक तरीके से और आपको समझाना चाहूँगा। जैसे देख लीजिए, मैंने एक ये देखिए ये ट्रायंगल है, आपको दिख रहा होगा क्या है ये, एक ट्रायंगल है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक ट्रायंगल ए बी सी ये बन रहा है, और अगर ये इसका एरिया शून्य हो जाए तो ये वाला जो वर्टेक्स है इसका, मैं यहाँ आपको दिखा दूँ, ये जो वर्टेक्स है ये वाला, ये जो शीर्ष है उसका वो इस पॉइंट पर आ जाता है। कब? अगर इसका एरिया शून्य हो जाए। तो देखिए कैसे आता है, मैं इसको आपको दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जैसे कि ये वर्टेक्स है और इसको मैं, यहाँ से देखिए, यहाँ से। अब मैं देखिए इसको क्या कर रहा हूँ, देखिए ये ला रहा हूँ, इसका एरिया शून्य हो रहा। कब होगा एरिया शून्य? जैसे ही ऊपर वाला जो वर्टेक्स यानी शीर्ष है वो नीचे वाली लाइन पे आ जाएगा तो इसका जो एरिया है तुरंत ऑटोमेटिक शून्य हो जाएगा। देखिए ये लाइन बन गई, तो जो ऊपर वाला पॉइंट था, कौन सा वाला, ऊपर वाला पॉइंट, ये ये वाला पॉइंट, मैं आपको एक बार और बता दूं, ये वाला जो पॉइंट था अगर ये पॉइंट यहाँ पर आ जाए तो ये जो एरिया है पूरा क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। और जीरो हो जाता है तो इसे हम कहते हैं संरेख। क्या कहते हैं इसको हम? संरेख। संरेख का मतलब एक ही लाइन में, अगर तीन पॉइंट एक ही लाइन में होते हैं तो उसे हम संरेख कहते हैं। और तीनों पॉइंट एक ही लाइन में कब होते हैं? जब इस ट्रायंगल का ऊपर वाला पॉइंट इस वाले ट्रायंगल के बीच में आ जाए। तो संरेख का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, जब अगर हम किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालें और वो जीरो हो जाए तो उसे हम संरेख कहते हैं। संरेख हमने इससे पहले वाली एक्सरसाइज यानी कि जो 7.1 थी वहाँ भी हमने संरेख प्रूव किया था, लेकिन वहाँ दूरी के सूत्र से प्रूव किया था। और हमने बताया था, आपको याद होगा, हमने कहा था कि ये वाला जो संरेख का प्रतिबंध है आगे पढ़ेंगे, यानी इस एक्सरसाइज में आपको यहाँ पढ़ेंगे, ये हम पढ़ चुके हैं 7.1 में। अगर वहाँ हमें संरेख प्रूव करना होता था तो हम तीनों भुजाओं की लंबाइयाँ निकालते थे और सबसे बड़ी भुजा की लंबाई अगर छोटी दो भुजाओं की लंबाई के जोड़ के बराबर आ जाती है तो त्रिभुज जो है यानी तीनों बिंदु जो है वो संरेख हो जाते हैं। यहाँ पर संरेख कैसे प्रूव करेंगे? उसका एरिया को जीरो प्रूव लेके, ठीक है। अगर एरिया जीरो आ जाता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो आ जाता है, तो बिंदु क्या होंगे? संरेख होंगे, ठीक है। अब देखिए इसे हम प्रूव करके भी दिखाएंगे कि जो त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला है उसको प्रूव भी करेंगे। तो इसे प्रूव करने के लिए ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये एक त्रिभुज है, हमें इसका क्षेत्रफल निकालना और क्षेत्रफल क्या आना चाहिए, जो हमने अभी फॉर्मूला आपको बताया वो आना चाहिए। तो इसे प्रूव करने के लिए एक त्रिभुज देखिए चित्र में आपको दिख रहा है ए बी सी। अब हमें इसका जो है एरिया निकालना, तो इसे निकालने के लिए हम एक काम करेंगे, इस पॉइंट से इस पर परपेंडिकुलर डालेंगे, जैसा कि देखिए मैंने ये परपेंडिकुलर डाल दिया है, ठीक है। बिल्कुल इसी प्रकार से जो दूसरा पॉइंट है यहाँ से भी परपेंडिकुलर डालेंगे, और देखिए जो तीसरा पॉइंट है यहाँ से भी इस पर हम परपेंडिकुलर डालेंगे। कैसे परपेंडिकुलर डालेंगे? एक्स अक्ष पे, ठीक है। वो ये परपेंडिकुलर हमने डाल दिया है। और देखिए यहाँ पे हम एक बात और बता दें, देखिए ये तो है एक्स अक्ष और ये क्या है, वाई अक्ष, ठीक। हमने परपेंडिकुलर डाला, ये यहाँ पे बिंदु एक्स टू वाई टू है, तो एक्स टू वाई टू बिंदु यहाँ पर है, तो इसका मतलब क्या है कि ये तो है एक्स टू, ठीक है, ये क्या है एक्स टू और ये क्या है वाई टू। ये बिंदु क्या है, एक्स वन वाई वन है। एक्स वन वाई वन का मतलब क्या होगा कि यहाँ से ये होगा एक्स वन और ये वाला जो होगा यहाँ तक ये वाला ये होगा वाई वन। ये वाली बात आपके समझ में आनी चाहिए, क्योंकि किसी भी पॉइंट के जो बिंदु हैं, पॉइंट है, वो कैसे मिलते हैं, भुज कोमा कोटि, पहले भुज और फिर कोटि। इसी तरह से देखिए जो तीसरा पॉइंट है सी, इसके कोऑर्डिनेट कैसे निकले होंगे, ये होगा वाई थ्री और यहाँ से यहाँ तक का होगा ये एक्स थ्री, ठीक है। अब देखिए हमें इसका एरिया निकालना, एरिया का मतलब त्रिभुज ए बी सी का एरिया निकालना। तो हम एक ये मान लेते हैं कि इसने जो एक्स अक्ष पे कटा काटा ये ए बी सी हो गया, ये मान लेते हैं इसको हम डी और इसको मान लेते हैं ई और इसको मान लेते हैं एफ। इसमें देखिए एक फॉर्मूले का यूज होगा, वो मैं बता देता हूँ। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ट्रिपेजियम। तो समलंब का क्षेत्रफल क्या होता है आपको याद होगा, मैं फिर भी लिख दूँ। समलंब चतुर्भुज, ये चतुर्भुज का चिन्ह होता है, का क्षेत्रफल। इस फॉर्मूले का इसमें यूज होगा। ये होता है एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग गुणा समांतर भुजाओं का योग, समांतर भुजाओं का योग, जगह कम है यहाँ पे, नहीं जाएगा, समांतर भुजाओं का योग का योग गुणा बीच की दूरी, गुणा बीच की दूरी। बस इस फॉर्मूले का प्रयोग है इसके अंदर। इस फॉर्मूले की सहायता से ही हम यहाँ पर इस त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, ठीक है। आप जरा चित्र की में ध्यान से देखेंगे तो ये त्रिभुज एबीसी, हम शॉर्टकट में ये लिख देते हैं A R A B C. A R का मतलब area, A R A B C बराबर किसके होगा। देखिए जो ए आर ए बी सी है, यहाँ पर देखिए दो समलंब बनना है, तीन समलंब। कौन कौन से समलंब बनना है मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ अलग अलग कलर से, जिससे आपको दिख जाए। तो पहला देखिए समलंब जो बनना है, मैं ये ले लेता हूँ यहाँ पे, देखिए ये ए बी डी ई ए, एक ये समलंब बनना है। दूसरा समलंब बनना है ए ई एफ सी, दो समलंब बनना है। यानी इस टोटल आकृति का जो एरिया है वो A B D E plus A E F C के योग के बराबर है। तीसरा समलंब कौन सा बनना है? तीसरा समलंब बनना है बी डी एफ सी। तो पहले मैं आपको बता दूं समलंब कहते किसे हैं। तो समलंब क्या है? ऐसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाएं तो बराबर हों, ओ सॉरी, आमने सामने की भुजाएं समांतर हों और शेष दो जो भुजाएं हैं वो कैसी भी हो सकती हैं, वो समांतर भी हो सकती हैं, अलग अलग भी हो सकती हैं, लेकिन आमने सामने की भुजाएं जो होनी चाहिए वो समांतर होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? समांतर। तो ऐसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाएं समांतर हों और शेष दो जो भुजाएं हैं वो कैसी भी हों, उसे हम समलंब कहते हैं। इसे इंग्लिश में बोलते हैं ट्रिपेजियम। जिसका एक पेयर जो होना चाहिए वो पैरेलल होना चाहिए, बाकी जो दूसरा पेयर है वो कैसा भी हो सकता है। और इसका जो एरिया होता है वो ये होता है, ज्योमेट्री में ये हमने पढ़ा है, ठीक है। Area of trapezium is equal to one upon two sum of parallel side into distance between them, तो उनके बीच की दूरी। अब देखो इसी की हेल्प से हम इसको प्रूव करने वाले हैं। तो देखिए, तो area A B C is equal to क्या होगा, एरिया A B D E A plus area, तो एरिया को शॉर्टकट में मैंने ए आर बोल दिया है, area A E F C, ठीक है। अब देखिए ये हो गया A E A B C E A, तो, तो हम चाहें तो यहाँ पर दोबारा ए ले सकते हैं या ए लास्ट में ना लिखें तभी काम चल जाएगा, इसे हटा दें, ठीक है। अब माइनस, माइनस कौन सा हो जाएगा, ये वाला जो समलंब है ये माइनस हो जाएगा, यानी कि एरिया क्या होगा, देखिए बी डी एफ सी, ठीक है। तो यहाँ पर triangle area A B C यानी कि त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल है वो किसके बराबर है, trapezium A B D E, A B D E का क्षेत्रफल प्लस ट्रिपेजियम यानी कि समलंब ए ई एफ सी का क्षेत्रफल माइनस, अ, समलंब बी डी एफ सी। अब देखिए इस पूरे क्षेत्रफल में से अगर हम नीचे वाला क्षेत्रफल माइनस कर दें तो किसका ट्रायंगल क्षेत्रफल बच जाएगा, ट्रायंगल का। अब बस इनकी वैल्यू रख दीजिए, देखिए आंसर अब आपका आने वाला है। तो ट्राय एरिया को हम शॉर्टकट में बोलते हैं डेल्टा, ठीक है। तो इसे हम शॉर्टकट में ऐसे ले सकते हैं डेल ए बी सी, ठीक है। क्षेत्रफल को ए आर न लिख के आप ए भी लिख सकते हो, ठीक है। इसे भी इसका मतलब यही है कि इसका एरिया हमें निकालना, ठीक है। तो अब देखो इसे हम कैसे निकालेंगे, तो एरिया क्या होता है वन अपॉइंट टू, देखिए ये लिखिए वन अपॉइंट टू समांतर भुजाओं का योग। तो समांतर भुजा इसकी कौन सी है, ये वाली भुजा इसके समांतर, ठीक है, ये दो भुजाएँ इसके समांतर। तो समांतर भुजाएँ कितनी, Y one plus Y two, समांतर भुजाओं का योग यानी कि Y one plus Y two upon two, और इनटू में क्या आएगा, इनके बीच की दूरी। तो बीच की दूरी कौन सी है, डी ई। बीच की दूरी क्या है यहाँ पे, डी ई, इसको हम अभी निकाल कर रखेंगे। इसी तरह से देखिए ए ई एफ सी का, देखिए ए ई एफ सी, तो इसमें समांतर भुजाएं Y one plus Y three, समांतर भुजाएं वन अपॉइंट टू तो आएगा ही, समांतर भुजाओं का योग यानी कि Y one plus Y three, ठीक है, समांतर भुजाओं का योग। अच्छा ये टू एक ही जगह लगाएंगे, चाहे तो ये नीचे लगा दीजिए और चाहे इधर लगा दीजिए, तो हमने यहाँ लगा दिया। अब इनटू में क्या आएगा, बीच की दूरी, इनटू बीच की दूरी, तो बीच की दूरी क्या है यहाँ पे, ई एफ। अब देखिए प्लस, हाँ हाँ, अब क्या है इसमें, यहाँ पर आएगा माइनस, तो माइनस देखिए वन अपॉइंट टू किसका, B D F C, area B D F C, तो B D, B D F C, तो इसकी जो पैरेलल साइड है वो ये और ये वाली है, यानी Y two plus Y three, Y two plus Y three, और इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, बीच की डिस्टेंस है डी एफ, ये आएगा। अब देखिए हम बीच की डिस्टेंस को निकाल कर रख लेते हैं, तो वन अपॉइंट टू तो शायद सब में से कॉमन है, तो हम वन अपॉइंट टू सब में से कॉमन ले लेंगे। और देखिए यहाँ पे क्या बचा, यहाँ बचा Y one plus Y two into D E. तो यहाँ पे डी ई कैसे निकालेंगे, देखिए जरा ध्यान से देखेंगे, जो चित्र है उसको आपको नोट करना है। देखिए डी ई किसके बराबर है, डी ई जो होगा अगर हम एक्स वन में से एक्स टू माइनस कर दें तो वो डी के बराबर हो जाएगा। देखिए चित्र में देखिए, यहाँ से देखिए एक्स वन में से एक्स टू माइनस कर दें तो किसने किसके बराबर हो जाएगा, डी के। तो डी क्या है यहाँ पे, X one minus X two. Clear, कोई डाउट तो नहीं इसमें। अब यहाँ पर देखिए वन अपॉइंट टू तो मैंने कॉमन ले लिया है, इसके बाद क्या Y one plus Y two, और ई एफ कितना होगा, ई एफ देखिए ई एफ कैसे निकालेंगे, अगर मैं एक्स थ्री में से एक्स वन माइनस कर दूं तो ई एफ आ जाएगा। एक्स थ्री में से क्या माइनस करना है मुझे, एक्स वन माइनस, ये पहले से ये आ गया वाई टू प्लस के वाई थ्री। अब देखिए डी एफ, डी एफ कितना है, डी एफ, डी एफ क्या है, एक्स थ्री में से एक्स टू माइनस कर दो, डी एफ किसके बराबर है, एक्स टू माइनस के एक्स थ्री, यानी एक्स थ्री में से एक्स टू माइनस कर देंगे तो वो डी एफ के बराबर है, तो एक्स थ्री माइनस के एक्स टू। बस आप देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे और आंसर हमारा आ जाएगा। ठीक है, अब सोल्व कैसे करना, जो हमें प्रूफ करना उसके हिसाब से हम सोल्व करेंगे। तो यहाँ तक क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं। वन अपॉइंट टू हमने पहले से बाहर ले लिया था। अब देखिए इनकी मल्टीप्लाई करनी है हमें, कैसे करेंगे, बड़े हिसाब से करेंगे। हमने देखा जो हमारा फॉर्मूला, एक मैं फॉर्मूला दिखाना चाहूँगा कि जो हमारा फॉर्मूला है इसमें देखिए ये वाला, इसमें X one X two X three बाहर है और ब्रैकेट में क्या Y one Y two Y three है, तो हम एक्स वन को बाहर निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एक्स वन कहाँ पर है, ये वाला है। ठीक है, तो इसको हम बाहर रखेंगे। कैसे रखेंगे बाहर, देखिए, तो इसके लिए मैं कलर थोड़ा सा ये ले लेता हूँ, अब ये लो। देखिए तो यहाँ से एक्स वन, एक्स वन इंटू क्या आएगा, क्योंकि हमें इसके अंदर एंट्री नहीं करनी, एक्स वन इंटू आएगा Y one plus Y two, ये लिख सकते हैं। इसी तरह से माइनस का एक्स टू, एक्स टू कितना हो जाएगा, Y one plus Y two, क्योंकि हमें वाई वन वाई टू को ब्रैकेट में रखना है और X one X two X three को बाहर रखना, तो इस हिसाब से हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। ऐसे यहाँ पर देखिए क्या आएगा, एक्स थ्री ब्रैकेट में क्या आएगा, Y one plus Y two, Y one plus Y two.
और यहाँ पे आएगा माइनस का x one y one plus y two. और यहाँ पे फिर देखिए, यहाँ ध्यान रखेंगे बाहर माइनस है, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो माइनस है तो यहाँ पर आएगा माइनस का एक्स थ्री, यहाँ पर आ जाएगा y two plus y three. और तीसरे में क्या आएगा, देखिए यहाँ पे माइनस है, यहाँ भी माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस एक्स टू और ब्रैकेट में आएगा y two plus y three, y two plus y three. देखिए अब बस आपका आंसर आने वाला है। देखिए वन अपॉइंट टू तो बाहर है, जैसा कि आपने सूत्र में देख भी लिया है। एक्स वन देखिए कहाँ पे, एक एक्स वन यहाँ पर है, मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ। एक तो एक्स वन देखिए यहाँ पर है और एक्स वन कहाँ पर है, ये यहाँ से एक्स वन कॉमन लेना है। दूसरी वाली लाइन में देखिए अलग कलर से कर देता हूँ। एक्स टू कहाँ कहाँ पर है, एक्स टू ये वाला है और एक्स टू ये वाला है। यहाँ से एक्स टू कॉमन लेना और जो बचा हुआ वहाँ से एक्स थ्री कॉमन लेना है। और ऐसे करते हैं आपका जो है आंसर आ जाएगा। तो देखिए एक्स वन मैंने कॉमन लिया, जो नीले नीले लाइन वाले हैं उसमें ध्यान दीजिए, क्या बचेगा यहाँ पे, y one plus y two. अब देखिए बाहर माइनस है तो क्या हुआ, इसके साइन चेंज हो जाएंगे, यानी कि माइनस का वाई वन माइनस का वाई टू। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए वाई वन से वाई टू कैंसिल हो गया, ठीक है। क्या हो गया, वाई वन से वाई टू, ये देखिए कैंसिल हो गया, वाई वन से वाई वन कैंसिल हो गया, ठीक है। अ, क्या था यहाँ पे, वाई वन वाई टू और यहाँ था वाई वन वाई टू, बाहर माइनस था तो ये, अच्छा ये माइनस था एक्स वन, इसको मैं एक y one plus y two और यहाँ था माइनस का वाई वन और माइनस का वाई टू। अच्छा, तो यहाँ पे वाई वन वाई टू और यहाँ पे y two x one, x one वाला ये था x one y one y two. तो यहाँ पे देखिए ये वाला ये था यहाँ पे y one plus y three, तो यहाँ के हमने कर दिया y one plus y two, ये मिस्टेक हो गई है तो इसको हम यहाँ से थ्री कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। क्या आएगा यहाँ पे y one plus y three, तो इसको सही कर देते हैं y one plus y three, इसलिए वहाँ नहीं आ रहा था। अब यहाँ पर क्या आएगा y one plus y three, y one plus y three, तो यहाँ जाएगा y one plus y three, eraser से यहाँ करा y one plus y three, यहाँ भी y one plus y three, तो इसको ठीक कर देते हैं यहाँ। तो यहाँ पर है देखिए, तो यहाँ पर y one plus y two ये तो सही था, यहाँ पर क्या है y one plus y three और यहाँ y one plus y three. तो यहाँ पर कितना आ गया देखिए, एक्स वन हमने कॉमन लिया, y one plus y two, यहाँ y one minus y three हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा वाई, अब देखिए दूसरा वाला देखिए, अब जो रेड वाला देखिए उसमें क्या कॉमन है, इसमें कॉमन है एक्स टू, हमने एक्स टू कॉमन ले लिया रेड वाले में से, तो क्या बचेगा यहाँ पे देखिए बाहर माइनस चिन्ह है तो इसका साइन चेंज कर देंगे, y one minus y two, और यहाँ पर कितना है प्लस का है, तो प्लस का है तो क्या बचेगा यहाँ पे Y two plus के वाई थ्री। तो यहाँ पर देखिए क्या कैंसिल हुआ, यहाँ वाई टू से वाई टू कैंसिल हो गया, यानी y three minus y one बचेगा। अब जो बचा हुआ उसमें क्या कॉमन है, उसमें है एक्स थ्री कॉमन। तो एक्स थ्री कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, देखिए यहाँ बचा y one plus y three, y one plus y three. अब यहाँ पे आ जाएगा माइनस चिन्ह बाहर है तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, वाई टू माइनस के वाई थ्री। यहाँ पर देखिए कुछ कटेगा, कटेगा वाई थ्री से वाई थ्री कैंसिल। अब देखिए जो बचा है वो वही सूत्र ही बचा है, क्या बचा one upon two x one bracket में y two minus y three plus x two, ये वाई थ्री पहले लिख लेंगे प्लस वाला, y three minus y one plus x three y one minus y two. तो पूरा फॉर्मूला देखिए ये प्रूफ हो गया। इसके बाद आपको बस वही लिख देना जो फॉर्मूला है। तो इस तरह से हम जो है इसको प्रूफ कर सकते हैं। अब इसके बाद हम देखिए इसका एक क्वेश्चन आपको करा देते हैं जिससे ये फॉर्मूला पूरा प्रूफ हो जाए। तो इसके बाद अगली लाइन में आपको क्या लिखना, जो सूत्र है बस वो लिख देना, कौन सा वाला, ये आपको लिख देना, ठीक है। इसके बाद अगली लाइन में आपको ये लिख देना। तो इसे शॉर्टकट में ट्रायंगल ए बी सी को हम लिख देंगे डेल्टा, ठीक है, डेल्टा बोलते हैं या इसे त्रिभुज बोलते हैं, शॉर्टकट में ऐसा लिख देंगे। तो इसके बाद आपको बस ये लिख देना, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमने यहाँ पे प्रूफ करा दिया। अब देखिए इसका एक क्वेश्चन हम करा देते हैं जिससे ये आपको ब्लू क्लियर हो जाए। देखिए उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष सी है। तो हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें चाहिए, इसे पहले को तो मान लेते हैं इसे ए, ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन, जो दूसरा बिंदु है वो हो जाएगा एक्स टू वाई टू, बीच में कौन ऐसे लगा दें, और जो तीसरा बिंदु है वो हो जाएगा एक्स थ्री वाई थ्री, ठीक है। अब देखो फॉर्मूला लगाएंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल या तो आप पूरा लिख दें या शॉर्टकट में भी कर सकते हैं। क्या फॉर्मूला, देखिए याद करने का तरीका भी यहाँ पर हम बताएंगे हम आपको। पहले तो एक बटे दो तो रखना, तो सबसे पहले रख लिखना एक्स वन, और वन के बाद क्या आता है टू आता है, तो वाई टू, टू के बाद क्या आएगा थ्री आएगा। यहाँ पर आपको बस तीन तक गिनती आनी चाहिए। फिर क्या लिखना है यहाँ पे एक्स टू लिखना है, देखिए यहाँ पर वन लिखा, फिर क्या लिखेंगे यहाँ पे टू, टू के बाद क्या आएगा थ्री, और थ्री के बाद फिर वन लाना, कंटिन्यू चलना चक्रीय क्रम में। अब देखिए यहाँ पे एक्स वन आ गया, एक्स टू आ गया, उसके बाद आएगा एक्स थ्री, और थ्री के बाद क्या आएगा वन, वन का मतलब ब्रैकेट में हमेशा वाई वन वाई टू ही लिखनी है, y one minus y two, ये फॉर्मूला हो गया। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं हम, तो एक समझ लीजिए ये वाला क्वेश्चन आप इसी तरह से कर लेंगे। अब देखिए एक्स वन के स्थान पर कितना है दो, दो रख दिया हमने। वाई टू कितना है, वाई टू है यहाँ पर जीरो, वाई थ्री कितना है, वाई थ्री है यहाँ पे माइनस चार, माइनस पहले से ही हो तो प्लस कर दो। अब उसके बाद देखिए एक्स टू, एक्स टू कितना है यहाँ पे माइनस वन, जब भी माइनस का हो तो उसे ब्रैकेट में लिखो। वाई थ्री कितना है यहाँ पे ये वाई थ्री है, कंफ्यूजन ना हो इसे सही से कर देता हूँ, वाई थ्री, ठीक है। तो वाई थ्री है माइनस चार, वाई वन कितना है, वाई वन है यहाँ पे तीन, और plus x three, x three कितना है टू, और वाई वन है तीन, वाई टू है जीरो। अब देखिए इसको हम सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा वन अपॉइंट टू, यहाँ कितना जीरो में चार जोड़ेंगे चार, यानी टू मल्टीप्लाई फोर, यहाँ कितना बचा चार है तीन हो गया सात, माइनस का सात, माइनस पहले से ही है तो प्लस का सात हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा टू मल्टीप्लाई थ्री। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, देखिए वन अपॉइंट टू, दो चौक आठ और प्लस के सात और दो तिया छः, अब इनको प्लस कर लेते हैं, कितना आठ सात पंद्रह, पंद्रह छः कितना हो गए इक्कीस, इक्कीस को दो से भाग देंगे आएगा दस पॉइंट फाइव। अब यहाँ पर देखिए एक बात और बता दें, मात्रक नाप लिखेंगे वर्ग मात्रक, क्योंकि ये एरिया है, क्षेत्रफल है, और क्षेत्रफल हमेशा वर्ग में नापता है, वर्ग मात्रक, ये आ गया इसका क्वेश्चन। तो बिल्कुल इसी तरह से आप ये वाला क्वेश्चन कर लेंगे, इसे हम कहेंगे एक्स वन वाई वन, ठीक है। इसे आप खुद करेंगे, मैं अभी इसको सोल्व करके दे दूंगा, वीडियो को पॉज करके इसको आपको खुद सॉल्व करना है, ठीक है। और बाद में क्या करना है, इसको आंसर को मिलाना। तो मैं इसको, इसका सॉल्यूशन अभी आपको दे दूंगा, ठीक है। तो आपको खुद करना है, तभी मालूम चलेगा कि आपके समझ में आया या नहीं आया। चलिए आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए क्वेश्चन नंबर एक का जो सेकंड पार्ट है वो मैंने यहाँ पे कर दिया है और मुझे उम्मीद है कि आपने कर लिया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप आंसर जो है इसका मिला सकते हैं। आंसर कितना आया इसका, थर्टी टू वर्ग मात्रा, ठीक। अब इसका जो क्वेश्चन नंबर दो है वो हम आप देख लेते हैं। निम्नलिखित में से प्रत्येक में के का मान ज्ञात कीजिए ताकि तीनों बिंदु संरेख हैं। तो संरेख का जो प्रतिबंध है वो हमने अभी आपको बताया है, तो इसे हमें जो है करना। तो यहाँ पर देखिए पहला जो पॉइंट है वो क्या काम करेगा, एक्स वन वाई वन का, और ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का। यहाँ भी दोनों क्वेश्चन एक जैसे हैं, एक मैं कर रहा हूँ एक आपको करना है, ठीक है। बाद में मैं आंसर दूंगा, लेकिन पहले आपको खुद ट्राई करना, वीडियो को पॉज करना है और फिर इस क्वेश्चन को खुद करना है, उसके बाद आंसर को मिलाना इस वाले सेकंड पार्ट को। तो संरेख का क्या प्रतिबंध है, यहाँ लिख देंगे संरेख का प्रतिबंध, संरेख का प्रतिबंध।
संरेख का प्रतिबंध है ये वाला, देखिए पूरा सूत्र है, क्योंकि क्षेत्रफल शून्य होने की वजह से इधर वाला पोर्शन पूरा ज़ीरो हो जाता है। देखिए वन, वन के बाद क्या आएगा? टू, यानी कि y two minus y three बना गया एक्स वन, एक्स वन के बाद क्या आएगा? एक्स टू, ठीक है, और ब्रैकेट में वाई वाले आएँगे, टू के बाद आएगा थ्री, थ्री के बाद फिर वन, फिर देखिए यहाँ पर क्या आया? एक्स थ्री, थ्री के बाद क्या आएगा? वन आएगा, क्योंकि वन टू थ्री तक हमें करना है बस, one two three one two three और इक्वल टू में कितना है? जीरो। आप देखिए यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, आंसर आ जाएगा। तो एक्स वन के स्थान में कितना रखना, देखिए सात रखा हमने, वाई टू कितना है? वाई टू है यहाँ पे वन, वाई थ्री कितना, वाई थ्री के स्थान पर के। अब यहाँ पे देखिए एक्स टू की वैल्यू, एक्स टू की वैल्यू है फाइव और वाई थ्री कितना है? वाई थ्री है के, और वाई वन, वाई वन है माइनस का दो, अगर माइनस पहले से ही हो तो प्लस कर देंगे, ठीक है, ये रूल है। एक्स थ्री, एक्स थ्री कितना है यहाँ पे? तीन है। Y one minus y two, y one कितना है यहाँ पे? वाई वन है माइनस का दो और वाई टू कितना है? वन, ये, और इक्वल टू क्या चल रहा? जीरो। अब इसको सोल्व करेंगे, देखिए सेवन के अंदर एंट्री करेंगे तो सेवन माइनस के सेवन के, और ये कितना जाएगा? फाइव के अंदर एंट्री करेंगे, फाइव के प्लस पाँच दूनी दस, और ये दो और एक तीन, और तीन तिया नौ। तो यहाँ पर देखिए ये बचा सेवन के और फाइव के, कितना हो जाएगा? माइनस का टू के, ठीक है। आप देखिए नंबर कितना है, ये हो जाएगा दस सात सत्रह, प्लस के दस सात सत्रह, सत्रह में से नौ माइनस कर दो, तो सत्रह में से नौ माइनस करेंगे कितना बचेगा? सत्रह में से नौ माइनस करेंगे बचेगा आठ, ठीक है। तो या ऐसे कर सकते हैं प्लस वन और सात एक आठ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो प्लस का है सत्रह, तो प्लस का आठ बचेगा। अब देखिए कि यहाँ पे टू के इज इक्वल टू हो जाएगा, इधर आके माइनस का हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएंगे ये प्लस हो जाएंगे, माइनस के एट अपॉन माइनस के टू, माइनस माइनस कैसे हो गए? प्लस हो गए, दो चौक आठ। के की वैल्यू कितनी आ गई? के की वैल्यू आ गई यहाँ पे चार। आंसर हमारा क्या हुआ? के इज इक्वल टू फोर, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल सेम ऐसा ही है, आपको ये करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे इसका आंसर आपको बता दूंगा, आप वीडियो को करके इसको करें। तो देखिए क्वेश्चन नंबर दो का सेकंड पार्ट का मैंने ये सोल्व कर दिया, आंसर आ गया इसका थ्री, और मुझे उम्मीद है आपने ये कर लिया होगा, आप आंसर इसको मिला लीजिए। तो यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। पहले क्वेश्चन क्या, पहले हम इसको अच्छे से पढ़ते हैं और फिर इसके सॉल्यूशन को बताते हैं। क्वेश्चन है शीर्ष जीरो कोमा माइनस वन, दो कोमा वन और जीरो कोमा थ्री वाले त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु मध्य बिंदु से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए एक त्रिभुज है और त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाया गया है और मिलाने पर एक नया त्रिभुज बना है, उसका क्षेत्रफल हमें निकालना है और साथ में ये भी बताना है कि जो नया त्रिभुज बनेगा उसका क्षेत्रफल और जो पुराना त्रिभुज है उसके क्षेत्रफल में क्या अनुपात है। तो यहाँ पर देखिए मैं चित्र बना रहा हूँ जिससे आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाए, तो आप समझने का प्रयास करें। तो देखिए सबसे पहले मैं लेता हूँ यहाँ पर ये ट्रायंगल, तो आपको दिख रहा होगा ये एक ट्रायंगल है। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रायंगल ड्रा कर दिया है जैसा कि आपको दिख रहा है। अब क्या है, इसके हमें मिड पॉइंट लेने हैं। तो देखिए यहाँ से मैंने ये मिला दिया इसका मिड पॉइंट, और दूसरा देखिए यहाँ से इसके वर्टेक्स से ये मिड पॉइंट मिला दिया, और अच्छा ये ऐसे नहीं मिलेगा, इसे यहाँ से मिड पॉइंट से मतलब ये है कि हमें ये, इसको मैं थोड़ा ठीक कर देता हूँ, मिड पॉइंट एक ये हो गया और ये ऐसे ऐसे मिलाना, ठीक है। जब ये हम मिड पॉइंट मिलाएंगे यहाँ पे ऐसे करके, तो देखिए ये आपको दिख रहा होगा कि एक त्रिभुज बन गया है। मिड पॉइंट को मिला के एक क्या है नीचे और दूसरा ट्रायंगल बन गया। तो सबसे पहला जो त्रिभुज है मैं पहले उसे लिख लेता हूँ। तो सबसे पहला जो त्रिभुज था हमारे पास वो था ए, इसके कोऑर्डिनेट हमें दे रखे हैं जीरो कोमा माइनस वन, ठीक है। दूसरा बिंदु है इसका बी, इसके कोऑर्डिनेट हैं टू कोमा वन, और जो तीसरा कोऑर्डिनेट है वो है सी, इसके कोऑर्डिनेट है जीरो कोमा थ्री, ठीक है। और इनके जो मिड पॉइंट है वो क्या है, ये वाले, ये आपको दिख रहे होंगे तीनों साइड के। भुजाओं के मध्य बिंदु से बनने वाला त्रिभुज, देखिए मध्य बिंदु से जो बनने वाला त्रिभुज है वो क्या बना, ए बी का मध्य बिंदु है डी, बी सी का मध्य बिंदु ई और ए सी का मध्य बिंदु है एफ, ठीक है। तो इनके मध्य बिंदु से मिला के एक और त्रिभुज यहाँ पे बन गया। तो जो अंदर की ओर त्रिभुज बना है, मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ जिससे आपको अच्छे से ये वाली बात समझ में आ जाए, जिससे आपको क्लियर थोड़ा सा देखिए, देखिए अंदर की ओर जो बना है वो रेड कलर का त्रिभुज बना हुआ, ठीक है। तो ये मैंने जो है रेड त्रिभुज अंदर की ओर बना दिया, ठीक है। अब हमें जो रेड वाला आपको त्रिभुज दिख रहा है इसका एरिया निकालना है, और जो ये नीला वाला त्रिभुज दिख रहा है इसका एरिया निकालना, और दोनों का अनुपात निकालना। अनुपात का मतलब इनको डिवाइड करना। अब देखिए जो बाहर वाला त्रिभुज है ए बी सी, इसका एरिया तो हम निकाल लेंगे क्योंकि तीनों के शीर्ष हमें दे रखे हैं, ठीक है। लेकिन जो अंदर की ओर त्रिभुज बना है इसका एरिया निकालने के लिए पहले हमें डी ई एफ के निर्देशांक चाहिए, और हमें क्वेश्चन में दिया है कि डी जो है वो ए बी का मध्य बिंदु है, तो हम इसके निर्देशांक आसानी से निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम निकालेंगे ए बी के मध्य बिंदु, डी के निर्देशांक। तो मध्य बिंदु के निर्देशांक का सूत्र आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। ए बी के मध्य बिंदु ए बी के मध्य बिंदु डी के निर्देशांक। तो मध्य बिंदु के निर्देशांक का सूत्र होता है ये X one plus X two upon two comma Y one plus Y two upon two. देखिए एक मैं निर्देशांक निकालना हूँ पूरा डिटेल से, उसके बाद मैं डायरेक्ट लिख दूंगा। तो यहाँ पे ए बी के मध्य बिंदु डी के निर्देशांक निकाल रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे यूँ लिख सकते हैं इसे डी ऐसे, जिससे हमें क्लियर। अब देखिए एक्स वन के स्थान पर काम करेगा ये एक्स वन वाई वन, और ये काम करेगा एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो एक्स वन के स्थान पर कितना है जीरो, एक्स टू के स्थान पर कितना है दो, अपॉन में कितना आएगा टू, वाई वन के स्थान पर कितना है देखिए माइनस वन, और वाई टू के स्थान पर है प्लस वन अपॉन टू, ठीक है। तो डी के जो निर्देशांक आ गए वो क्या आ गए, दो से दो भाग देंगे तो यहाँ आ गया एक, माइनस वन माइनस वन ये जीरो, जीरो को दो से भाग देंगे जीरो, यानी वन कोमा जीरो, ठीक है। अब बिल्कुल इसी प्रकार हम निकालेंगे बी सी के मध्य बिंदु, तो इसको मैं डायरेक्ट लिखूंगा बी सी के मध्य बिंदु, बी सी के मध्य बिंदु ई के निर्देशांक, ई के निर्देशांक। तो देखिए हम डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं जरा समझेंगे। ई के निर्देशांक पहले जो एक्स वाले पॉइंट है उनको जोड़ कर आधा कर दीजिए। देखिए टू और जीरो को जोड़ेंगे कितना आएगा दो, उसको आधा कर दो कितना हो गया एक, ठीक है। तो आप इस तरह से डायरेक्ट निकाल सकते हैं। पहले वाले एक्स वाले पॉइंट को जोड़ो और उसे आधा कर दो, दूसरे वाले पॉइंट जोड़ो और उसको आधा कर दो, आधा का मतलब बटे में दो दे दो, तो ई कितना हो जाएगा यहाँ पे एक आ जाएगा, और ये तीन एक चार, चार को दो से भाग देंगे एक कोमा, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से हम निकालेंगे ए सी के मध्य बिंदु एफ के निर्देशांक, ए सी के मध्य बिंदु के मध्य बिंदु एफ के निर्देशांक। तो इसके निर्देशांक देखिए निकालेंगे तो क्या होंगे निर्देशांक बताइए, zero plus zero upon two ये होंगे, जो भी minus one plus three upon two, ठीक है। तो अभी इसे सॉल्व कर लेते हैं, इसे हम कहेंगे एफ, तो एफ कितना जाएगा, ये जाएगा जीरो और ये माइनस तीन तो एक या जीरो कॉमा एक। तो देखिए हमने मिड पॉइंट के निर्देशांक निकाल लिए। तो डी क्या निकाला हमने, डी निकाला है हमने वन कोमा जीरो, और ई निकाला है हमने, ई निकाला वन कोमा टू, ठीक, और एफ निकाला zero comma one, zero comma one, ठीक है। तो आधा काम तो हमने कर दिया है। अब हमें क्या निकालना है, इसका एरिया निकालना। तो एरिया के लिए सूत्र है सीधा, ठीक है। तो पहले हम निकालेंगे ए बी सी का क्षेत्रफल, इसे हम x x three y three मान लेते हैं, ठीक है। पहले निकालेंगे ए बी सी का क्षेत्रफल, फिर त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल, फिर इनको डिवाइड कर देंगे, ठीक। तो चलिए करते हैं नेक्स्ट पेज पे। चलिए देखिए अब हम निकालते हैं त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, इसलिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो ए बी सी का क्षेत्रफल क्या है फॉर्मूला आपको याद होगा, one upon two x one, और फिर यहाँ पर क्या आता है y two minus y three, देखिए वन टू थ्री इस तरह याद रखिए, और फिर क्या आएगा एक्स टू, टू के बाद क्या आएगा थ्री, तो ब्रैकेट में वाई वन वाली टर्म आएंगे, फिर उसके बाद एक्स थ्री और ये y one minus y two, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं, वन अपॉइंट टू ऐसे रहेगा, और यहाँ पे एक्स वन की जगह, एक्स वन की जगह कितना है जीरो, और वाई टू कितना है, वाई टू है यहाँ पे वन, और वाई थ्री कितना है, वाई थ्री है थ्री, और plus x two, x two कितना है two, y three, y three कितना है, वाई थ्री है three, y three minus y one, y one है माइनस वन, जब माइनस हो तो प्लस हो जाता है, और उसके बाद आएगा एक्स थ्री, एक्स थ्री है यहाँ पर जीरो, और ब्रैकेट में आएगा y one minus y two, यानी कि माइनस वन माइनस वन। तो यहाँ पे हम आपको एक जानकारी दे दें कि अगर स्टार्टिंग में जीरो होता है तो ये पूरा जीरो हो जाता है, ठीक है। तो हमें इसको कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट जीरो लिख देंगे ऐसे। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? तीन अरे कितने हो जाएंगे चार, चार दूनी आठ, और यहाँ पर देखिए ये पूरा जीरो हो गया, वन अपॉइंट टू, और यहाँ आ गया एट, और ये दो काटेंगे दो चौक आठ, तो कितना आया आंसर चार वर्ग मात्रक, ठीक है। अब हम निकालेंगे त्रिभुज डी एफ का क्षेत्रफल। इसको मैं अलग कलर से कर देता हूँ जिससे बढ़िया लगे थोड़ा। त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल, तो फॉर्मूला वही जो ऊपर वाला देखिए यही फॉर्मूला लगेगा, लेकिन जब वो नीचे वाला लगाएंगे तो एक्स वन वाई वन के स्थान पर ये वाला काम करेगा, ठीक है। एक्स टू वाई टू के स्थान पर ये और एक्स थ्री वाई थ्री के स्थान पर ये। चाहो तो इसे आप अंतर करने के लिए कैपिटल में लिख सकते हो, ठीक है, जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो इसे काम करेगा ये एक्स वन वाई वन, कैपिटल में क्यों लिख रहा हूँ मैं, जिससे अंतर हो जाए, आप कन्फ्यूजन ना हो। एक्स टू वाई टू, ठीक है, ये काम करेगा X three Y three. तो मैंने कैपिटल में क्यों लिखा, बात समझ में आई? ये इसलिए लिखा जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो मैं यहाँ पर कैपिटल कर दिया, देखिए X one Y two minus के वाई थ्री प्लस के X two Y three minus के वाई वन और प्लस के X three Y one minus के वाई टू। अब देखिए इसकी वैल्यू रख देते हैं, तो वन अपॉइंट टू यहाँ ऐसे रहेगा। एक्स वन कितना जरा देख के बताएं, एक्स वन है वन, उसके बाद देखिए वाई टू कितना है देख के बताएं, वाई टू है टू, वाई थ्री कितना है देख के बताएं वन, यस, एक्स टू कितना है, एक्स टू है यहाँ पे वन, वाई थ्री कितना है, वाई थ्री है वन, और उसके बाद वाई वन, वाई वन है zero, and then X three, X three है, देखिए यहाँ पर ध्यान देंगे एक्स थ्री जीरो है, तो आप चाहो तो यहाँ डायरेक्ट जीरो कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि एक्स थ्री जीरो है इस वजह से ही पूरा जीरो हो जाएगा अगर आप चाहो तो, ठीक है। मन कर रहा है तो आप लिख सकते हो वाई वन, वाई वन के स्थान पर जीरो और वाई टू के स्थान पर आप डायरेक्ट भी यहाँ पर जीरो कर सकते थे, क्योंकि स्टार्टिंग वाला जीरो होने का मतलब है पूरा जीरो। तो देखिए यहाँ पे कितना बचा, यहाँ बचा वन, कि वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही बचा, यहाँ भी वन बचा और ये हो गया जीरो। तो कितना आया यहाँ पे, दो से दो कट गया, तो कितना आया यहाँ पे वन वर्ग मात्रक, वर्ग मात्रक। ये देखिए एक तो ये कहा था हमसे कि जो डी एफ का क्षेत्रफल निकालो, मध्य बिंदु से मिलाने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो मध्य बिंदु से मिलाने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आया, एक वर्ग मात्रक। अब इस क्षेत्रफल का दिए गए त्रिभुज के क्षेत्रफल के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। अब हमें अनुपात भी निकालना, इसलिए अनुपात कैसे निकलेगा, अनुपात त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ये इस तरह से अनुपात निकल जाएगा, बटे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल। ये किस लिए कर रहे हैं हम, अनुपात निकालने के लिए, ठीक है। तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना था, चार, ए डी ई का क्षेत्रफल कितना, एक, तो अनुपात कितना आया, चार अनुपात एक, ये आंसर हो गया, ठीक है। तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन क्या है, उस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष ये दे रखे हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना और हमने जो फॉर्मूला आपको बताया वो बताया त्रिभुज का, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल की सहायता से कैसे चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना अब यहाँ पर हम आपको सिखाते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पे एक चतुर्भुज ड्रा यहाँ कर देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर देख रहे होंगे एक चतुर्भुज हमने यहाँ पे बना दिया और इसके शीर्ष हैं यहाँ पे, इनको मैं लिख लेता हूँ शीर्ष को। तो थोड़ी देर के लिए शीर्ष मैं मान लेता हूँ, ये ए मान लेता हूँ, और इसके जो शीर्ष हैं वो कितने हैं, माइनस चार कोमा माइनस के दो, और इसे मान लेता हूँ बी, इसके हैं माइनस तीन कोमा माइनस के पाँच। ठीक है, और इसे मान लेता हूँ सी, इसके कोऑर्डिनेट हैं तीन कोमा माइनस के दो, और इसको मान लेता हूँ मैं डी, इसके कोऑर्डिनेट हैं टू कोमा थ्री। ठीक है, अब हमें इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना, तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम ये करेंगे, इस चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में कन्वर्ट कर लेंगे। अब देखिए कैसे करेंगे, तो हम एक काम करेंगे, इसके बी को डी से मिला देंगे। क्या करेंगे, बी को डी से मिला देंगे। देखिए मैंने क्या करा, बी को डी से मिला दिया। तो जैसे ही बी को डी से मिलाया तो यहाँ पर देखिए दो त्रिभुज बन गए। कौन सा त्रिभुज, एक तो यह वाला नीचे वाला त्रिभुज जो नीली लाइन से नीचे वाला, एक नीली लाइन से ऊपर वाला। तो इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, इन दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा। तो हम इन दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकालेंगे अलग अलग और बाद में इन दोनों को जोड़ देंगे तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल। तो कैसे निकालेंगे त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, वो हमने पहले आपको बता दिया है, फॉर्मूला वही वाला लगाएंगे। त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, तो देखिए फॉर्मूला वही लगाएंगे, वन अपॉइंट टू ब्रैकेट में X one Y two minus Y three, formula आपको याद हो गया होगा, X two Y three minus Y one और प्लस के X three Y one minus के वाई टू। देखिए ये फॉर्मूला लगा दिया। अब इसमें ये तो काम करेगा एक्स वन वाई वन का, ये वाला, ठीक है, ये काम करेगा एक्स टू वाई टू का, और ये काम करेगा एक्स थ्री वाई थ्री। बात समझ में आई? तो अब देखिए यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं हम, तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकाल के आ जाएगा। हाँ, क्या आएगा देखिए, वन अपॉइंट टू तो ऐसे ही रहेगा, और एक्स वन कितना है, एक्स वन के स्थान पर रखेंगे माइनस चार, वाई टू, वाई टू कितना है, वाई टू है माइनस के फाइव, और माइनस चिन्ह पहले से ही है तो प्लस लगा देंगे, वाई टू माइनस के वाई थ्री, वाई थ्री है तीन, प्लस के एक्स टू, एक्स टू कितना है, एक्स टू है माइनस के तीन। अब देखिए ये माइनस में है इसलिए ब्रैकेट में लिख लेते हैं। और फिर आएगा y three minus y one, x two y three minus y one, y three कितना है, वाई थ्री है तीन minus y one, y one के स्थान पर आएगा माइनस दो, यानी कि प्लस का दो हो जाएगा। अब आएगा एक्स थ्री, तो एक्स थ्री कितना है, एक्स थ्री है दो, और फिर ब्रैकेट में आएगा y one minus y two, यानी कि माइनस का दो, और देखिए माइनस पहले से ही है और माइनस का फाइव है ये, तो प्लस का फाइव हो जाएगा। अब इसको सोल्व करेंगे, वन अपॉइंट टू, यहाँ पर देखिए पाँच या तीन कितना होगा, आठ, आठ चौक बत्तीस, तो माइनस के चार मल्टीप्लाई माइनस के आठ, ठीक है। चूँकि माइनस में है तो ब्रैकेट में लिखोगे तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ना भी लिखोगे तो तुम्हारा कुछ कर तो लेगा नहीं कोई। तो माइनस के तीन और यहाँ पर देखिए तीन और दो पाँच। अब आगे वाले स्टेप में जाइए, यहाँ पर कितना आएगा दो, और यहाँ कितना आएगा पाँच में से दो गए तीन, ठीक है। तो आई थिंक ये पूरा सोल्व हो गया है, चार पाँच। आप देखिए इसे सोल्व कर लेते हैं, कितना आया यहाँ पे देखिए आठ चौक बत्तीस, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे पाँच तिया पंद्रह और दो तिया छः, तो इसको हम सोल्व करते हैं, वन अपॉइंट टू, यहाँ पर देखिए बत्तीस अच्छा कितना हो गया अड़तीस, अड़तीस में से पंद्रह घटा दो, तो बत्तीस अच्छा अड़तीस, अड़तीस में से पंद्रह कितना बचेगा, हम्म, बत्तीस अच्छा अड़तीस, अड़तीस में से पंद्रह घटाएंगे तो बचेगा तेईस। देखो देखो भाई पंद्रह छः माइनस का नौ, बत्तीस में से नौ तेईस, अच्छा अड़तीस, अड़तीस में से पंद्रह, पाँच में पाँच गए तीन, और सही तो है तेईस आएगा, तो कितना हो गया ये ट्वेंटी थ्री अपॉन टू, ये आ गया वर्ग मात्रा, ठीक है। अब हम निकालेंगे त्रिभुज बी डी सी का क्षेत्रफल, तो इसके लिए हम देखिए दूसरा कलर ले लेते हैं, ग्रीन ले लेते हैं, त्रिभुज, इसे हम डायरेक्ट निकाल देंगे, ठीक है। त्रिभुज बी डी सी का क्षेत्रफल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अब ये एक्स टू वाई टू तो है ही, एक्स थ्री वाई थ्री है, चलो इसे हम मान लेते हैं अब एक्स वन वाई वन, ठीक है। इसे मान लिया हमने एक्स वन वाई वन, बाकी ये एक्स टू वाई टू हो जाएगा, ये एक्स थ्री वाई थ्री हो जाएगा। तो फॉर्मूला वही लगाएंगे। देखिए अब मैं क्योंकि फॉर्मूला बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, one upon two x one, x one के स्थान पर कितना है थ्री, ठीक है, एक्स वन फिर क्या है, Y two minus Y three, तो वाई टू के स्थान पर कितना है, माइनस के पाँच, माइनस के वाई थ्री, वाई थ्री कितना तीन, प्लस के एक्स टू, एक्स टू कितना है, माइनस का तीन, ठीक है, और फिर क्या है, एक्स टू के बाद आएगा Y three minus Y one, Y three कितना तीन, माइनस वाई वन कितना है, माइनस दो, तो प्लस का दो हो जाएगा। बस हमने करा क्या है, ये करा है कि एक्स वन वाई वन इसके स्थान पर आप ये ले लिए, ठीक है, बाकी पूरा ऐसे ही उतरना। Plus X three, X three कितना है, एक्स थ्री है यहाँ पे दो, और ब्रैकेट में क्या आएगा, Y one minus Y two, तो वाई वन कितना माइनस का दो, और वाई टू कितना है, वाई टू कितना है माइनस का पाँच, तो प्लस का पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब इसको देखिए सॉल्व कर लेते हैं कैलकुलेशन इसकी। त्रिभुज बी, त्रिभुज बी डी सी, त्रिभुज बी डी सी, थोड़ा सा इसे लिख देते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वन अपॉइंट टू ऐसे रहेगा, कितना होगा, पाँच तीन आठ, आठ तिया चौबीस, ये जाएगा माइनस का चौबीस, या कितना का देखिए तीन है दो पाँच, पाँच तिया पंद्रह, और यहाँ पर देखिए पाँच में से दो गए तीन, तीन दूनी छः। कैलकुलेशन का ध्यान रखें, कोई मिस्टेक हो जाए तो तुरंत चिल्ला पड़े कि ये मिस्टेक जो हो गई है, ठीक है। तो अब देखिए कितना हो गया ये चौबीस और पंद्रह कितना हो गया उनतालीस, उनतालीस में से छः घटा दो कितना बचा तैंतीस, वो भी माइनस का तैंतीस बटे कुछ नहीं, तैंतीस आ गया। अब देखिए यहाँ पे हम एक बात बताना चाहेंगे, क्षेत्रफल कभी भी निगेटिव नहीं होता है, तो ये माइनस चिन्ह हमें यहाँ पे छोड़ देंगे, यानी ये हो जाएगा thirty three upon two, minus चिन्ह क्या करा हमने छोड़ दिया। तो यहाँ पर आप लिखना चाहो इस बात को लिख दो, ऋणात्मक चिन्ह छोड़ने पर, ठीक है, ये बात लिख दोगे तो ज़्यादा अच्छी बात है, ना लिखोगे तो कोई तुम्हारा क्या पढ़ लेगा, ऋणात्मक चिन्ह छोड़ने पर, ठीक है, ये वाली बात यहाँ लिख दो। ऋणात्मक हम चिन्ह हमने क्या करा छोड़ दिया, वर्ग मात्रा। अब हमें क्या निकालना, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना, तो आप निकाल लिख देते हैं, इसलिए चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल, इसलिए चतुर्भुज का चिन्ह ये होता है, देखिए A B C, A B C D, चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल कितना होगा? त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज बी डी सी का क्षेत्रफल, यानी इन दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल को जोड़ना है। तेईस बटा दो प्लस तैंतीस बटा दो, तैंतीस बटा दो। अब इनको जोड़ेंगे, देखिए कितना होगा, तीन है तीन कितना हो गया छः, ये हो गया दो और तीन पाँच, और ये दो, दो से भाग देंगे, दो से भाग देंगे तो दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, कितना आ गया अट्ठाईस वर्ग मात्रा। चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना आ गया अट्ठाईस वर्ग मात्रा। ये इसका आंसर हो गया। एक बार इसका आंसर चेक करा जाए कितना आंसर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव और इस एक्सरसाइज का अंतिम क्वेश्चन।